तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? जैसा कि आपका JEE Advanced का फाइनली जिसका हमें इंतजार था वो पेपर हो चुका है और मैं NS sir, head of department mathematics motion IT JEE as well as academic head, आपके लिए लेकर के आया हूं Paper 1 का मैथ का सोल्यूशन। पेपर एज यूजुअल, जैसे मैंने आपसे पहले भी बोला था कि पेपर का लेवल अच्छा होना चाहिए और अच्छा है, और अगले साल भी जो पेपर अच्छा होगा, जो भी बच्चे 2023 2024 की तैयारी करें वो इस बात को अच्छे से दिमाग में रखें कि एडवांस का लेवल मैथ्स में जो उन्होंने मेंटेन किया है वो उससे नीचे नहीं आ रहे हैं, बेटर टू बेटर होता चला जा रहा है। तो आप सबको मैथ्स के लिए अगर आप एडवांस में बहुत अच्छी रैंक की एक्सपेक्टेशन करते हैं तो आपको मैथ्स में बहुत काम करना पड़ेगा। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आए हैं, आइए अब उन क्वेश्चंस को देखना शुरू करते हैं। तो लेट्स बिगिन तो let's begin with the first question. Party कौन सा चैप्टर से? इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आईटीएफ का। अगर बच्चे ने पहले क्वेश्चन से ही क्वेश्चन करना शुरू किया होगा तो ये क्वेश्चन एक बहुत ही ठीक ठाक क्वेश्चन था। बच्चे ने अगर कंफर्टेबली इसको हैंडल करा होगा तो उसको चीजें दिख रही होंगी। ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाता है। जैसे मैं इस वाले टर्म को अगर थीटा मान लूं तो अपन के पास tan थीटा की वैल्यू दे रखी है उसने, that will be equals to root two pi pi. अगर मैं इसको एक राइट एंगल ट्रायंगल में कंसीडर कर लूं तो राइट एंगल ट्रायंगल में कंसीडर कर लूं तो बन जाएगा टू बाई पाई, ये आ जाएगा थीटा और ये अंदर बन जाएगा फोर सॉरी टू प्लस का पाई स्क्वायर। आप सोच रहे होंगे सर आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं, उसका रीजन मैं आपको बता देता हूँ। ये जो टर्म्स बैठे हुए हैं, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें तो ये जो टर्म्स बैठे हुए हैं, ये टर्म्स मुझे इस चीज के लिए इंडिकेट कर रहे थे क्या कि मैं इसको थीटा मानूं तो ये मैनिपुलेशन हमारे पास हो जाएगा। इससे क्या एडवांटेज हुई? इससे एडवांटेज थी, लेट अस मैं इसको y मान लेता हूँ, तो जो y लिखा हुआ है इसकी वैल्यू आ जाएगी three by two cos inverse. इसको अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो ये जो क्वांटिटी लिखी हुई है इस फोटो के अकॉर्डिंग ये लिखी हुई है root two upon root two upon ये वाला term root two upon two plus pi square cos of 90 minus theta, तो उसको मैंने लिख दिया cos of 90 minus theta या pi by two minus theta. ऐसी जो ये टर्म बैठा हुआ है इसको लिख दिया मैंने one by four sine inverse, correct है। अब जो ये अंदर बैठा हुआ है इसको अगर आप थोड़ा सा ध्यान से ऑब्जर्व करें तो लिखा हुआ है टू इंटू, मैं इसको डिवाइड कर दे रहा हूँ तो ये डिवाइड करके बन जाएगा रूट टू बाई पाई का होल स्क्वायर प्लस का one into root two by pi, ठीक है। That value should be equals to from here. तो ये जो क्वांटिटी थी इस क्वांटिटी को मैंने ऐसे डेकोरेट कर दिया और जो लास्ट टाइम है उसको मैंने एज इट इज लिख दिया tan inverse of tan theta. अब बच्चा पार्टी से क्या हुआ बच्चों, ध्यान से समझना, ये जो टर्म है बहुत कॉमन टर्म है, आपको ध्यान आ रहा होगा, ये लिखा हुआ है two tan theta upon one plus tan square theta. Two tan theta upon one plus tan square theta क्या होता है, साइन टू थीटा। तो हमारे पास ये जो एक्सप्रेशन थी y is equal to ये बन जाएगी three by two cos inverse cos inverse cos of 90 minus theta, cos inverse cos of 90 minus theta plus का one by four sine inverse sine of टू थीटा, करेक्ट है, और प्लस का tan inverse tan theta, tan inverse tan theta. अब आप थोड़ा सा ध्यान दें तो ये जो थीटा बनेगा आपसे यहाँ से, अपन ने क्या किया फोटो में ये समझेंगे, root two by pi, root two pi जो भी वैल्यू होगी वन से छोटी होगी, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो भी हमारा थीटा होगा वो जीरो से पाई बाई फोर के बीच में होगा, करेक्ट है। अब इस वैल्यू के करस्पॉन्डिंग हम इसको ओपन करेंगे with the property of ITF, इसको ओपन करेंगे with the property of ITF और इसको ओपन करेंगे with the property of ITF. क्या मेरी बात समझ में आई यहां तक? ठीक है, तो आइए इसको अब इसके सोल्यूशन को समझ लेते हैं। ठीक है, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ पहुंच चुके हैं cos inverse cos of pi by two minus theta, sin inverse sin of two theta और tan inverse tan of theta. Tan theta हमें पता था रूट टू बाई पाई, इसके करस्पॉन्डिंग थीटा की वैल्यू आ गई जीरो से पाई बाई फोर। अब थीटा जीरो से पाई बाई फोर के करस्पॉन्डिंग ये वाला जो टर्म खुलेगा pi by two minus theta, ये वाला जो टर्म खुलेगा टू थीटा, ये जो टर्म खुलेगा थीटा। सिंप्लीफाई करते आएंगे तो फाइनली हमारे पास आंसर आएगा थ्री पाई बाई फोर। ठीक है, बहुत बेसिक क्वेश्चन था, एक मीडियम लेवल पे क्वेश्चन हम इसको बोल सकते हैं, बिलो मीडियम बोल सकते हैं, इजी भी बोल सकता हूं मैं, जिन बच्चों को आईटीएफ में कंफर्टेबिलिटी है वो इजी भी मान सकते हैं इसको। और अल्टीमेटली आंसर कितना आ जाएगा 2.36। जैसा कि आपको पता है इंटीजर में आंसर डैशमल के दो प्लेसेस तक देना था, इसलिए इसका आंसर आएगा 2.36। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Second question composite function with the limit दिया गया था, जो कि यूजुअली हम लोग हमेशा बोलते हैं। तो यानी कि आप इस अगेन ये क्वेश्चन एक मीडियम या इजी लेवल पे हम काउंट कर सकते हैं। जिन बच्चों ने बहुत अच्छी तैयारी करी है उन बच्चों को पता होगा ये क्वेश्चन आसानी से होते हैं। थोड़ा सा कंसेप्ट है, बेसिक सा कंसेप्ट है, क्या कंसेप्ट है ये देखते हैं। उसने बोला है कंपोजिट की लिमिट बतानी है, तो बेसिकली आपका क्वेश्चन ये लिखा हुआ limit x approaches to alpha plus f of g x, f of g x का मतलब हो जाएगा sine of pi by twelve into g x. क्या मैं सही लिख रहा हूँ बच्चा पार्टी? मेरी बात समझ में आ रही है? यस, करेक्ट है। Sine of pi by twelve into g x, तो जो लिमिट जाएगी बच्चा वो इस पे जाएगी, जी एक्स पे लिमिट जाएगी। यानी कि हमको बेसिकली क्या निकालना है, हमको निकालना है limit x approaches to alpha plus into g x. अब जी एक्स ये बैठा हुआ है, क्या बैठा हुआ है, two l n under root of x minus under root of alpha divided by l n of e की power root x minus e की पावर रूट अल्फा। अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो ये जो लिमिट जैसे आप लगाओगे एल एन यहाँ पे बनेगा, रूट अल्फा रखते हैं वन ए जीरो, ये भी बनेगा zero, L N zero by zero का मतलब हो जाएगा इनफाइनाइट बाई इनफाइनाइट का फॉर्मेट। लॉपिटल होल्ड करता है इनफाइनाइट बाई इनफाइनाइट के फॉर्मेट पे, इमीडिएटली हम लॉपिटल लगा देते हैं और लॉपिटल लगाने के बाद हमारा क्या फॉर्मेट आएगा, तो limit x approaches to alpha plus, इसका डेरिवेटिव लिखेंगे तो एल एन का तो वन जाएगा root x minus root alpha into derivative of root x लिखेंगे तो one upon two root x आएगा बच्चा पार्टी। नीचे जाएंगे इसका डेरिवेटिव लिखेंगे तो वन अपॉन ई की power root x माइनस ई की पावर रूट अल्फा आएगा इंटू डेरिवेटिव ऑफ ई की पावर रूट एक्स, ई की पावर रूट एक्स आएगा into derivative of root x one by two root x आएगा, करेक्ट है। तो ये वाला पार्ट इससे कट जाएगा, जो क्वांटिटी बचेगी उसको हम सिंप्लीफाई करके ऊपर लिख देते हैं। तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करके ऊपर लिखता तो ये क्या बन के आता, तो ये वाला टर्म मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। तो ये वाला टर्म बन के आएगा, ये ऊपर बैठेगा upon root x minus alpha, यानी जो फॉर्मेट आ जाएगा अपने पास क्वेश्चन का वो फॉर्मेट आ जाएगा limit x approaches to alpha plus, ठीक है, टू टाइम्स ऑफ ई की पावर रूट एक्स माइनस ई की power root alpha upon root x minus root alpha into, साथ में बैठेगा कौन सा term, one upon e root x, correct है। ध्यान से देख लीजिए, स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, one upon e x approaches to alpha पे तो इसकी वैल्यू टू आ जाएगी। यानी जो हम लिमिट निकाल लेते हैं, जो हम लिमिट निकाल लें इस वाले पार्ट की, इसकी वैल्यू टू आ जाएगी। यानी हमारा जो क्वेश्चन था वो क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा, क्या कन्वर्ट हो जाएगा, sine of sine of sine of pi by twelve, limit को सॉल्व करेंगे इंटू टू, तो अल्टीमेटली आ जाएगा sine of pi by six, और साइन ऑफ पाई बाई सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, one by two, one by two के करस्पॉन्डिंग आंसर क्या आना चाहिए, जीरो पॉइंट फाइव। तो जो आपको इस क्वेश्चन का आंसर दिया गया था, ध्यान से देखेंगे, <clears throat> करेक्ट है, वो आ गया one by two that is zero point five. जो मैंने कर बताया था पीछे करा है वही कैलकुलेशन मैंने यहाँ करके आपको दिखा दी है। ध्यान से देख लीजिए, जी एक्स की लिमिट क्या आती है, जी एक्स की लिमिट सिंप्लीफाई करेंगे, जी एक्स की लिमिट टू आती है, pi by twelve into two sine pi by six, यहाँ साइन और होगा, ठीक है, साइन पाई बाई ट्वेल्व आएगा ये into two sine pi by six, sine pi by six की वैल्यू वन बाई टू निकल के आ जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास किस चैप्टर से आया है, प्रोबेबिलिटी से। किससे आया है, प्रोबेबिलिटी से। बस थोड़ा सा अंग्रेजी कोविड पे अच्छा क्वेश्चन उन्होंने फ्रेम किया है। करंट सिनेरियो में जो कोविड की सिचुएशन हुई उस सिचुएशन में जो भी इश्यूज थे उसके करस्पॉन्डिंग उन्होंने एक क्वेश्चन फ्रेम किया और वो क्वेश्चन दिया है। आप लोग ने शायद इस क्वेश्चन को अगर पढ़ा होगा और जिन बच्चों ने प्रोबेबिलिटी पीएनसी को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, ऐसे क्वेश्चन हम लोग क्लास में करवाते हैं, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी चैप्टर का क्वेश्चन है, एक ठीक ठाक क्वेश्चन है, थोड़ी सी कैलकुलेशन है, इसलिए मैंने इसको टफर साइड में डाला है, अदरवाइज ये मीडियोकर प्लस क्वेश्चन का लेवल होना चाहिए था। जैसे कि क्वेश्चन ने बोला, in a study about a pandemic data of 900 persons, 190 persons ऐसे थे जिनको सिम्टम्स ऑफ फीवर था, 220 बच्चे ऐसे थे जिनको सिम्टम्स ऑफ कफ था, 220 ऐसे थे जिनको ब्रीदिंग की प्रॉब्लम थी, 330 ऐसे थे जिनको again cough breathing, cough fever या बोथ था, 350 ऐसे थे जिनको कफ ब्रीदिंग प्रॉब्लम या दोनों था, 340 बच्चे ऐसे थे जिनको फीवर, ब्रीदिंग की प्रॉब्लम या दोनों था, और 30 लोग ऐसे थे जिनको फीवर, कफ एंड ब्रीथिंग सारी प्रॉब्लम थी, ऑल थ्री सिम्टम्स। फिर उसने बोला है कि अपन ने एक बच्चे को सेलेक्ट किया है, वो सेलेक्टेड बच्चा एट मोस्ट वन सिम्टम्स होल्ड कर रहा हो, इस बात की हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी थी। तो फंडा इसका समझिएगा आप लोग क्या कर रहे हैं अपन। अपन बोले ये सारा कलेक्शन था, इस कलेक्शन में ये वो पोर्शन था जिस पोर्शन में लोगों को फीवर है, ये वो पोर्शन है जिस पोर्शन में लोगों को कफ है, ये वो पोर्शन है जिस पोर्शन में लोगों को ब्रीदिंग इशू है, ठीक है। टोटल लोग 900 थे, ठीक है। उसने बोला है कंसेप्ट वाइज ध्यान से समझना, कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके जिनको दोनों का इशू है, फीवर एंड कफ की प्रॉब्लम है, उनको मैं व्हाइट से शेडेड कर रहा हूँ, करेक्ट है। ब्रीदिंग एंड फीवर है, व्हाइट से शेडेड कर रहा हूँ। कफ एंड ब्रीदिंग है, व्हाइट से शेडेड कर रहा हूँ। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको सिर्फ एक प्रॉब्लम है, या तो फीवर या तो कफ या तो ब्रीदिंग, तो मैंने उनको येलो से कवर कर दिया। अभी इसकी फोटो मैं आपको पीछे सोल्यूशन में दिखा दूंगा, आपको मैं समझा दूं पहले कैसे ये क्वेश्चन मैंने किया है या क्या कंसेप्ट है इसका, ठीक है। और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको तीनों प्रॉब्लम है, ठीक है, तो उनको मैं रेड से कवर कर दे रहा हूँ। रेड डेंजरस, डेंजरस क्यों भाई? क्योंकि तीनों प्रॉब्लम है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छे से आ रही है समझ में कैसे ये फोटो बनी है? Is it okay with everybody? ठीक है। और कुछ ऐसे बच्चे हैं, ठीक है, मान लो ब्लू से कवर करते हो, कुछ ऐसे बच्चे जिन बच्चों को कुछ भी इशू नहीं था, कुछ भी इशू नहीं था, ये ब्लू वाले पोर्शन में जो बच्चे होंगे उनको कुछ भी इशू नहीं। बच्चे वर्ड हम बोल देना है कि नाइन हंड्रेड परसेंट वॉज कलेक्टेड, नौ सौ लोगों को डाटा लिया गया था। जरूरी थोड़ी कि नौ सौ के नौ सौ सब बीमार हो, अरे कुछ ऐसे भी तो होंगे जो बीमार नहीं होंगे, ना तो उनको फीवर है, ना तो कफ है, ना तो ब्रीदिंग इशू है, ठीक है। अब उसने जो बोला है वो समझना क्या बोला है, मैं आपको पहले कंसेप्ट बता रहा हूँ। उससे प्रोबेबिलिटी की एक इवेंट की डिमांड करी थी, तो जो भी सैंपल उठाया गया है, यानी कि हम बात कर रहे हैं सैंपल स्पेस की, तो जो भी बच्चों सैंपल उठेगा वो आएगा तो इन्हीं नौ सौ लोगों में से, तो यानी कि जो हमारा सैंपल स्पेस होगा वो तो होगा नाइन हंड्रेड। क्या मेरी बात समझ में आई अच्छे से? नौ सौ में से कोई एक बच्चा उठाया गया होगा जिसके हमको कलेक्शन करना है। अब उसने बोला if a person is chosen randomly have the at most one symptom, अधिक से अधिक एक सिम्टम हो या तो ना हो, अधिक से अधिक एक सिम्टम हो या तो ना हो, करेक्ट है। अधिक से अधिक एक सिम्टम तो मतलब ये पीला वाला हिस्सा, यानी हमारे हमारे जो फेवर में है वो कौन सा हिस्सा है, हमारे फेवर में है वो पीला वाला हिस्सा, मैं ऐसे शेडेड कर दे रहा हूँ, आप समझ लेना, अभी मैं इसको डाटा वाइज रिप्रेजेंट कर दूंगा। या फिर हमारे फेवर में कौन सा हिस्सा है, ब्लू वाला, हमारे फेवर में कौन सा हिस्सा है, ब्लू वाला। क्या मेरी ये बात समझ में आई यहाँ तक अच्छे से आई? अपन डाटा में इसको कैलकुलेट करेंगे, ये थॉट प्रोसेस बता रहा हूँ मैं, क्वेश्चन करते थे हमें क्या सोचना चाहिए, हमारे दिमाग में क्या चीजें आनी चाहिए कि ये पीला वाला ऐसा पोर्शन है जहाँ पे बंदा सिर्फ एक प्रॉब्लम से होल्ड एक प्रॉब्लम से ग्रसित है, हिंदी में बोल देता हूँ, और ब्लू वाला वो पोर्शन है जहां पे किसी भी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो एटमोस्ट वन प्रॉब्लम का सिचुएशन आ गई, यानी ये हमारा आंसर लिखा हुआ है। अगर हमें ये पीला वाला और नीला वाला हिस्सा मिल जाए, क्या मेरी बात समझ में आ गई यहां तक अच्छे से? बिल्कुल आ गई होगी, क्लियर। तो आइए अब हमने इसको कैसे कैलकुलेट किया उसको देखते हैं, ठीक है। चलिए, ये फंडा मैंने आपको समझा दिया, अब इस फंडे को मैं न्यूमेरिकल में कैसे सॉल्व कर रहे हैं वो देखते हैं डाटा वाइज। ये देखिए, ये है वही सिंबल जो हमने बना रखा था। ए वो पोर्शन है, ए वो पोर्शन है, सॉरी, ए वो पोर्शन है, ए वो पोर्शन है जिस पोर्शन में बंदे को सिंगल प्रॉब्लम है, मैंने यहाँ पे इसको ए से रिप्रेजेंट किया। बी वो पोर्शन है जहाँ पे बंदे को सिंगल प्रॉब्लम है। सी वो पोर्शन है जहाँ पे बंदे को सिंगल प्रॉब्लम है। और, और ये जो बाहर बैठा हुआ है सारा का सारा, ये जो बाहर बैठा हुआ है सारा का, जिसको डॉटेड मैंने दिखाया है, ये ब्लू वाला पोर्शन है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है अच्छे से? ठीक है। अब बात आती है उसने जो डाटा दे रखा था, क्या क्या दे रखा वो देखिए। उसने बोला सिम्टम्स ऑफ फीवर कितने को है, तो फीवर का सर्किल कौन सा था, ये वाला। अब इस सर्किल को हमने सॉल्व करने के लिए नामकरण दिए हैं, क्या नामकरण दिए हैं वो समझेंगे आप। इस सर्किल को सॉल्व करने के लिए हमने बोला है वो बंदा जिसको सिंगल फीवर था, सिर्फ फीवर था, वो ए है, जिसको फीवर कफ था डी है, जिसको फीवर और ब्रीदिंग था एफ है, और जिसको सिर्फ तीनों था, फीवर ब्रीदिंग इशू सब, वो जी है। यानी कि सिम्टम्स ऑफ फीवर कितने लोगों को है, तो सिम्टम्स ऑफ फीवर ए वाले को भी फीवर आ रहा है, डी वाले को फीवर आ रहा है, जी वाले को फीवर आ रहा है, एफ वाले को फीवर आ रहा है। तो यानी कि मैंने A plus D plus G plus F की वैल्यू 190 लिख दी। ऐसे मैंने दूसरे सर्किल की वैल्यू लिखी, सर, दूसरा सर्किल क्या है, कफ वाले, कफ वालों को मैंने लिखा B D G plus E, B plus D plus G plus E, इसकी वैल्यू भी 220। फिर मैंने ब्रीदिंग इश्यू वालों को लिखा, ब्रीदिंग इश्यू कौन कौन है, C plus F plus G, तो C plus F plus G plus E equal to 220 आ गया। इन तीनों इक्वेशन को मैंने मैनिपुलेट करा है, इन तीनों इक्वेशन को मैंने मैनिपुलेट करा है, और एक डाटा हमें और गिवन था, वो क्या डाटा गिवन है, वो डाटा ये गिवन है कि कुछ लोग ऐसे थे 330% सिम्टम्स ऑफ फीवर, कफ और बोथ, फीवर भी हो कफ भी हो या दोनों हो, ठीक है, तो डी प्लस जी हो गए। उन सबको अपन ने कैलकुलेट किया है, कैलकुलेट किया, कैलकुलेट किया, इस तरीके से अपन ने क्या किया, एक इक्वेशन निकाल दी, ठीक। जी कौन से लोग हैं, जी वो लोग थे जिनको तीनों प्रॉब्लम थी, करेक्ट है, कितने हैं वो 30। और बाकी मैंने इन सारी इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके A plus B plus C, D plus F E और जी की वैल्यू निकाल दी। अब जो हमारी प्रोबेबिलिटी थी वो probability according to this photo क्या होगी बच्चों, ध्यान से समझेंगे, वो होगी 900, ऊपर ये वाला हिस्सा मतलब A plus B plus C, और साथ में कौन सा हिस्सा, ये ब्लू वाला हिस्सा, ठीक है। तो ये जो ब्लू वाला हिस्सा है इसको लिखने के लिए हमने क्या किया, पूरे सैंपल स्पेस में से माइनस कर दिया। किसको माइनस कर दिया, इसको माइनस कर दिया, ए से लेकर के सारा A B C D E F G, correct है, जी तक का सबको माइनस कर दिया। तो जब हमने ये मैनिपुलेशन किया तो ध्यान से देखिए आपके पास क्या आ गया, देखिए वही लिखा हुआ है एन ऑफ एस, जिसमें से क्या किया अपन ने A plus B plus C को ऐड कर दिया, यहां से A plus B plus C cut गया, D plus E plus F की वैल्यू हमें ऑलरेडी मिल चुकी थी 150, जी की वैल्यू हमें पता थी 30, दोनों को पुट किया, सिंप्लीफाई किया, अल्टीमेटली आंसर आ गया 0.80। ठीक है, तो ये कैलकुलेशन थी, बेसिक कैलकुलेशन है। थोड़ा सा टाइम अगर आपने स्मार्टली कैलकुलेशन किया होगा, और ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने ऑलरेडी कॉपी में करा हुआ है, इसलिए इसमें टाइम नहीं लगना चाहिए, ऐसा मेरा एक्सपेक्टेशन है आपसे। बाकी बहुत ही बेसिक कंसेप्ट का यूज करके ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया था। ठीक है, कोई बहुत हाई तो रॉकेट साइंस टाइप का क्वेश्चन नहीं था। बट हाँ, कुछ बच्चों को ये टफ लगा होगा सर ये कैलकुलेशन कैसे हम इनको करेंगे, मैनिपुलेट कैसे हुआ है, तो देखो बेटा वेरिएबल्स की इक्वेशन को सॉल्व करना तो हमें अच्छे से आना चाहिए। तो ये आंसर आया इसका प्रोबेबिलिटी का आंसर 0.80। ठीक है, होपफुली आप सबका सही होगा ऐसा मैं मान रहा हूँ। जिनका सही नहीं है वो जा करके कॉपी देखेंगे, नोट्स उठाएंगे, नोट्स में आपको ये क्लास इलस्ट्रेशन का क्वेश्चन दिखेगा, कहीं भी आप पढ़ते होंगे, अगर मोशन में पढ़ते हैं तो ये क्लास के नोट्स का क्वेश्चन है हमारे। ठीक है, तो ये आपको क्वेश्चन कॉपी में जरूर मिला होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा भाई, क्वेश्चन नंबर फोर तो कॉम्प्लेक्स नंबर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर किससे है? कॉम्प्लेक्स नंबर का क्वेश्चन है। तो जैसे कि यूजुअल क्वेश्चन अगेन बहुत ही रिपीटेटिव टाइप ऑफ क्वेश्चन है ये, एडवांस और मेंस दोनों टाइप के एग्जाम्स में आ चुका है। मैं अगर आपने एडवांस के पीवाईक्यूज करे होंगे तो आपको ये बहुत ही ज़्यादा कंसेप्चुअली रिपीटेटिव प्रॉब्लम लगी होगी। हाँ, मानता हूँ इसको अगर बच्चे ने किसी यूजुअल मेथड से किया होगा, मैं क्वेश्चन पहले पढ़ लेता हूँ ना, बातें करता जाता हूँ मैं। तो Z be a complex number with non zero imaginary part, पहली लाइन तो ये अंडरलाइन कर दी क्वेश्चन पढ़ते वक्त। फिर उसने बोला this particular complex number is a real number, real number मतलब प्योर रियल की बात कर रहा है। तो यूजुअली बच्चा क्या करता है, वो मानता है कि ये डब्ल्यू कॉम्प्लेक्स नंबर है और डब्ल्यू का नाम है टू प्लस थ्री जेड और प्लस का फोर जेड स्क्वायर और डिवाइडेड बाई टू माइनस का थ्री जेड और प्लस का फोर जेड स्क्वायर। फिर बोलता है बिलोंग्स टू प्योर रियल है, ये करता बच्चा। ठीक है, आपने भी शायद कई बच्चों ने किया होगा, बिल्कुल किया होगा, और क्वेश्चन कैलकुलेशन की वजह से छोड़ के आए होंगे, जबकि क्वेश्चन छोड़ने लायक नहीं था बच्चों, प्रॉपरली होने वाला क्वेश्चन था ये। तो आपने कंडीशन लगा दी होगी कि W प्योर रियल है, मतलब W is equals to W bar, imaginary part zero होना चाहिए। ठीक है, तो ये वाली कंडीशन लगा दी होगी, फिर आपने ये पूरा लिखा होगा प्लस फिर इसका इक्वल्स टू फिर इसका कॉन्जुगेट लिखा होगा, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई किया होगा इधर और इधर और रायता फैल गया होगा, ये लंबा चौड़ी इक्वेशन, और फिर हम सन्नाटे में लेकर के घूम रहे होंगे, या हो सकता है कई बच्चों ने इसे कर भी लिया होगा, कई हो कैलकुलेशन लगी। मैं थोड़ा सा इसको ट्रिक से करके दिखा रहा हूँ आपको, थोड़ा सा कंसेप्ट है, ट्रिक तो ना बोलूँ कंसेप्ट बोलूँ। If something is pure real, तो what I should do, uh, do in this particular question, 2z plus 3, 2 plus 3z plus 4z square upon 2 minus 3z plus का 4z square. This value I'll consider as t. T क्या है? Pure real. और मैंने यहाँ पे t by one लिख करके कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दिया। अच्छा भाई, इससे एडवांटेज क्या हुआ, दोनों को ऐड कर दिया, तो दोनों को ऐड कर दिया तो I get the value 4 plus 8z square, और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो I get the value 6z। यहाँ पे अपने पास आ गया t plus one upon t minus one, this is again एक रियल नंबर ही होगा, कॉमन सी बात है, विच इज इक्वल टू मैंने लैम्डा मान लिया। ठीक है, यहाँ से टू से डिवाइड कर दिया, जो भी कर दिया, तो अल्टीमेटली हमारे पास आ गया टू फोर से इनफैक्ट डिवाइड हो जाएगा, टू से भी डिवाइड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपना फोर से डिवाइड हो जाएगा ये, ठीक है। तो अगर अपन ने इसको फोर से डिवाइड कर दिया तो अपने पास आ गया टू बाई जेड, सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना उस तरफ, प्लस का two by one by Z आएगा, सॉरी वन बाई जेड आएगा। फोर से डिवाइड करा ना बच्चा, तो फोर से डिवाइड करेंगे तो वन बाई जेड गिरेगा, ये सिक्स मल्टीप्लाई हो रहा है, ध्यान रखना फोर से डिवाइड किया मैंने, और ये बनेगा two z square upon z, तो टू बाई टू जेड और आ जाएगा। क्या मैं सही कर रहा हूँ कैलकुलेशन? ठीक है, यदि क्वेश्चन कुछ रियल नंबर आ जाएगा के के बराबर, तो ये प्योर रियल हो जाएगा। अब ये प्योर रियल है तो इसकी कंडीशन लगाओ तो प्योर रियल की, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपने कंसेप्ट यहाँ पे यूज किया है, यहाँ पे पहले स्टेप में, वही मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ। तो देखो थोड़ा डाटा वाइज कैलकुलेशन रिलेटिवली आसान कर दी मैंने। तो यहाँ से क्या आ जाएगा अपने पास, टू जेड प्लस का one by z, pure real है तो टू जेड बार प्लस का वन बाई जेड बार, बस खत्म। यहाँ से फैक्टर निकाल देना, दो फैक्टर निकल के आ जाएंगे, एक आ जाएगा जेड माइनस जेड बार और एक आ जाएगा कुछ mod z should be equal शायद one by two minus one by two, ऐसा कुछ आएगा। मैं भी आपको कैलकुलेशन दिखा दे रहा हूँ, फैक्टराइज आप कर लेंगे, बहुत सिंपल स्टेप पे मैंने छोड़ दिया इसको कैलकुलेशन वाइज। तो ये नॉन जीरो हो गया क्योंकि उसने दे रखा है नॉन जीरो इमेजिनरी पार्ट, यहाँ से आयटा इमेजिनरी आ जाता है, आयटा प्योर जीरो आ जाता है, तो अल्टीमेटली मॉड जेड की वैल्यू हाफ के बराबर होगी, ठीक है। क्या किया ये देख लेते, वही देखिए जो मैंने किया था उसी की कैलकुलेशन कर रखी है। ये एक्सप्रेशन आई थी, मैंने इसको टी प्लस वन माना, टी माइनस वन माना, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने, ये स्टेप हमारा भी मिल गया। यहाँ तक हम पहुँच चुके थे, ध्यान से ऑब्जर्व करिए, यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। One by z plus two z is equals to constant, constant मतलब रियल नंबर, इसको मैंने डब्लू मान लिया और कंडीशन लगा दी, फैक्टराइज कर दिए, ठीक है। दो फैक्टर आ जाएंगे, z minus z bar zero नहीं हो सकता है, गिवन है तो दूसरा वाला पार्ट जीरो होगा, मॉड जेड स्क्वायर की वैल्यू हाफ आ जाएगी। मतलब यहाँ पे जो मैं मॉड जेड लिख रहा हूँ, मॉड जेड का स्क्वायर आ जाएगा। उसने क्वेश्चन में आपसे मॉड जेड स्क्वायर ही पूछा था, मॉड जेड स्क्वायर हाफ मतलब जो आपका आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि मॉड जेड का स्क्वायर कितना आएगा, जीरो पॉइंट फाइव आएगा। मेरे ख्याल से कंसेप्ट समझ में आ गया होगा, कैलकुलेशन का तरीका समझ में आ गया। प्योर रियल प्योर इमेजिनरी ऐसे अगर क्वेश्चन आते हैं ध्यान रखेंगे थोड़ा सा आप, यहाँ पे आइटा टी मान करके भी इसको मैनिपुलेट किया जा सकता है कंपाउंड विंडो से, कैलकुलेशन का कंसेप्ट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगेन कॉम्प्लेक्स नंबर का एक क्वेश्चन आया, ठीक है। ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था, करा हुआ क्वेश्चन है। आप लोग ने अगर डीपीपीज वगैरह करते हैं, जैसे मैं हमेशा आपसे बोलता हूँ कि आपके पास जो भी डीपीपीज अवेलेबल है, आपके पास जो भी मॉड्यूल्स अवेलेबल है, क्लास नोट्स को बहुत अच्छे से रिवाइज करिए। काफ़ी ऐसे टाइप के क्वेश्चन हम लोग क्लास में भी करते हैं। तो उसने बोला है z bar denote the complex numbers conjugate, हमें पता है, बताने की जरूरत नहीं है। If the set of the complex number then the number of number of distinct roots, बस डिस्टिंक्ट रूट्स बताने, number of distinct roots of the equation this thing, ठीक है। चलिए भाई, तो इक्वेशन से खेलना शुरू करते हैं। तो z बार माइनस का z square is equals to iota times of z bar plus z square है। थोड़ा सा काम कर लेते हैं, क्या काम करें भाई, थोड़ा सा काम ये कर लेते हैं, कुछ कुछ कर लें दोनों साइड। आयोटा वाले टर्म को z square के साथ लिए ना आपने, ठीक है। अगर हम इसको थोड़ा सा, एक सेकेंड, अगर हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दें, ठीक है, तो हमने क्या किया, <clears throat> जेड बार वाले टर्म्स को एक तरफ ले लिया तो आ जाएगा वन माइनस आयोटा, और जेड स्क्वायर वाले टर्म को एक तरफ ले लिया तो आ जाएगा वन प्लस आयोटा। अब क्या किया, दोनों साइड कॉन्जुगेट ले लिया, ए, दोनों साइड मॉडुलस ले लिया, खचा खच खचा खच, दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल है, दोनों के मैग्नीट्यूड बराबर होंगे कि नहीं होंगे भाई साहब? बिल्कुल बराबर होंगे। तो यहां से कंडीशन आ गई कि modulus of z is equal to modulus of z का स्क्वायर। अब भाई मॉडुलस ऑफ जेड अगर मॉडुलस जेड का स्क्वायर है तो मॉडुलस ऑफ जेड जीरो हो सकता है या फिर मॉडुलस ऑफ जेड वन हो सकता है। अगर मॉडुलस ऑफ जेड जीरो था तो जेड का जीरो होना मस्ट हो गया। अब क्या ये कॉम्प्लेक्स नंबर इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, रख के देख लेते हैं। जीरो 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 बिल्कुल करेगा, यानी ये वन ऑफ द सोल्यूशन तो पक्का होगा, दो सौ परसेंट होगा, रोक ही नहीं सकता है कोई। अब जब मॉड जेड वन होता है तो हमें रिश्तेदारी याद आती है कि वन बाई जेड हमेशा जेड के बराबर होता है। क्या हम सम, क्या मैं सही बोल रहा हूँ? क्यों होता है पता है ना क्यों? क्योंकि मॉड जेड अगर वन था तो मॉड जेड का स्क्वायर भी वन होगा। मॉड जेड के स्क्वायर को हम लोग क्या पढ़ते हैं, z into z bar is equal to one. तो ये इक्वेशन लगा दी अपन ने, यहाँ से हमारा z bar one by z के बराबर आ गया। अब जेड बार अगर वन बाई जेड के बराबर तो उसको हम यहाँ यूज कर लेते हैं। कहाँ यूज कर लें, इस पीले वाले पार्ट में यूज कर लो, ज्यादा कंफर्टेबल रहोगे। तो जेड बार की जगह बैठेगा वन अपॉन जेड, ठीक है, times of one minus iota, इधर आएगा z square into one plus iota, divide कर दो तो z cube is equal to आ गया one minus iota upon one plus iota. Rationalise कर दो, आता होगा ये सब तो अच्छे से। तो नीचे आ जाएगा टू और ऊपर आ जाएगा वन माइनस वन प्लस का माइनस का टू आयोटा। क्या मैं सही लिख रहा हूँ? रैशनलाइज कैसे किया भाई साहब? कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड किया है, पता है ना? अरे भाई साहब मैं थोड़ा जल्दी कर गया, होपफुली आप समझ गए होंगे मेरी भावनाओं को। तो वन प्लस आयोटा से ऊपर और सॉरी वन माइनस आयोटा से ऊपर और वन माइनस आयोटा से नीचे वाले पार्ट को रैशनलाइज करें ना अपन, ठीक है भाई। तो यहाँ से क्या बन गया, यहाँ से बन गया जेड क्यूब, ये कट गया, ये कट गया, तो z cube is equal to minus iota का। अगर जेड क्यूब माइनस आयोटा है तो z cube minus cube root of minus iota, cube root cube root of minus iota definitely तीन सोल्यूशन देंगे, यानी तीन सोल्यूशन तो यहाँ से आएंगे, कोई जेड वन आएगा, कोई जेड टू आएगा, कोई जेड थ्री। अरे भाई मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, नीड नहीं है, पूछा ही नहीं है। अरे भाई साहब पूछा है नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट रूट्स, तो देखो ना जेड जीरो एक ही मिल चुका है मुझे और तीन रूट्स यहां से मिल गए, तो टोटल कितने रूट्स मिल गए, चार। उसने जो डिमांड करी तो उसके करस्पॉन्डिंग आंसर कितना आएगा, चार। क्या ये क्वेश्चन भी इजी और मीडियोकर लेवल पे आएगा? बिल्कुल आएगा, अगर आपको ये कंसेप्ट पता है अच्छे से तो, ठीक है। तो यानी इसको सोल्यूशन को देख लेते हैं, वही जो मैंने बताया है वही अपन ने कर रखा है ऑलमोस्ट। ये लिया, करेक्ट है, दोनों साइड मॉडुलस ले लिया, दोनों साइड मॉडुलस से रूट टू से रूट टू कट गया, mod z equals to mod z square आ गया, एक ये आ गया, एक ये आ गया, इससे ये आ गया, एक ये आ गया, इसको उठा के चिपका दिया, ये देखो z cube is equals to minus iota आ गया, ठीक है। उसके तीन रूट आएंगे, z one z two z three. Number of solution की बात करें तो टोटल सोल्यूशन अपन ने चार लिख दिए। आप चाहो तो उसको सॉल्व करो, नीड नहीं है, पेपर में क्वेश्चन ने डिमांड ही नहीं करी है तो हम क्यों सॉल्व करें भाई, हम तो आंसर निकालना, हमने आंसर निकाला, तेजी से करना है ना अपने को काम। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अच्छा भाई, ये तो एपी का क्वेश्चन है, progression, SNP sequence and progression, SNS sequence and series या एसएनपी सीक्वेंस एंड प्रोग्रेशन, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, बहुत टफ तो नहीं बोलूंगा मैं, इसकी कैलकुलेशन भी नहीं करके दिखाऊंगा, मैं आपको कंसेप्ट समझाऊंगा, पीछे सोल्यूशन दे रखा है मैंने, आपको एक्सप्लेन करूंगा वो कैसे है। देखो एक तो डाटा उसने बोला है कि एक सीरीज चल रही है L one L two L three की, ठीक है, और एपी में चल रही है, किसमें चल रही है, एपी में। कॉमन डिफरेंस क्या माना उसने, डी वन, ठीक है। फिर उसने बोला एक सीरीज और चल रही है, ठीक है, कौन सी सीरीज चल रही है वो दूसरी, तो दूसरी सीरीज चल रही है W one W two W ten W hundred, again एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, उसका कॉमन डिफरेंस उसने डी टू माना है, करेक्ट। और एक कंडीशन दी है कि D one D two is equal to ten है, ठीक है भाई, अच्छी बात है, D one D two ten है, बहुत शानदार बात, इससे अच्छा क्या हो सकता है। अब उसने बोला है for I R I with rectangle with the length of L I and W I, एक रेक्टेंगल बना देते हैं अपन, ठीक है, ये एल आई है और ये डब्ल्यू आई है, तो जिसका एरिया हो गया वो हो गया L A I is equals to L I L I into W I, ठीक है। फिर उसने ए फिफ्टी वन और ए फिफ्टी का डिफरेंस थाउजेंड दिया है और आपसे ए हंड्रेड और ए नाइन्टी के डिफरेंस को कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा है। तो अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें, ए फिफ्टी का मतलब L fifty one into W fifty one, A fifty का मतलब एल फिफ्टी डब्ल्यू फिफ्टी। अगर मैं इसको थोड़ा सा जनरलाइज करके फॉर्मूले का रूप देना चाहूँ तो मान ले एल आई को लिखना है तो मैं एल वन के साथ या एल वन को मैं ए वन मान ले रहा हूँ, ठीक है, खैर एल वन के साथ लिख देता हूँ, तो एल वन प्लस आयटा मतलब हो गया आयटा माइनस का वन इंटू डी वन, पहला टर्म आयटा मीन्स कॉम्प्लेक्स वाला नहीं, आयटा आई वाला आया है, इंटू डब्ल्यू वन का मतलब आ जाएगा डब्ल्यू आयटा का मतलब आ जाएगा W plus iota minus one into D two. अब आप ध्यान से ऑब्जर्व करें और अगर इस पूरी कैलकुलेशन को मैं ओपन कर दूं तो एक रिजल्ट आ रहा होगा कुछ मैनिपुलेशन वाइज, ध्यान से ऑब्जर्व करिए, कर रहे हैं। तो आपके पास अगर मैं इसको ए आई लिखता तो ये बनता एल वन डब्ल्यू वन पहला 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 दूसरा और दूसरा पहला। तो देखो उससे हम क्या निकाल रहे हैं, आयटा माइनस वन को कॉमन, अंदर क्या बैठेगा L one D two plus W one D one, correct है। और इन दोनों का प्रोडक्ट वो क्या बनेगा, आई माइनस वन का whole square D one D two. तो आप चाहो तो इस एक जनरल रिजल्ट का यूज करते हुए इसमें इसको रखो, इसकी वैल्यू हमें पता थी और फिर इसकी वैल्यू हम निकाल लेंगे। क्लियर हुआ क्या किया गया, समझ में आ गया आपको। अब अगर मान लो मुझे ए फिफ्टी वन चाहिए तो मैं आई की जगह पे फिफ्टी वन रखूंगा तो बन जाएगा एल वन डब्ल्यू वन, ठीक है, आई माइनस वन फिफ्टी वन माइनस मतलब फिफ्टी इंटू दिस क्वांटिटी, ऐसे ये भी आ जाएगी, सेम नेक्स्ट वाले में आएगी, सेम यहाँ पे आएगी, आएगी कि नहीं आएगी, करेक्ट है। इसकी वैल्यू पता है, उससे हमारा देखो हमें क्या क्या पता है वो भी देख लो।
हमारी पूरी पिक्चर में क्या फंसेगा, हमारी पूरी पिक्चर में ये वाला टर्म फंसेगा, ठीक है। इस वाले टर्म को कैलकुलेशन निकालने के लिए हमें ये डाटा दिया हुआ है। इस डाटा को जैसे मैं इसमें यूज करूंगा ना, ये वाली कैलकुलेशन सॉल्व हो जाएगी। अननोन बहुत टफ नहीं था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव, ठीक है। आइए अब क्या किया गया वो समझा देता हूं मैं आपको, जो अपन ने किया था। देखो डी वन डी टू हमें पता था टेन, ठीक है, डी वन डी टू हमें पता था टेन, ओके। देखो ये लिखा है L I W I, L one fifty, L fifty W fifty, यहाँ फिफ्टी वन होगा, सॉरी ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है। ये थाउजेंड दिया गया था, सबकी वैल्यू कैलकुलेट करी, मल्टीप्लाई किया, फॉर्मेट आया, देखो वही जो चाहिए था वो निकल आया। क्या मैंने सही बोला? बाकी सब डाटा गिवन था, हर एक की वैल्यू पुट कर दी। डी वन डी टू पता था हमें, L one D one, L two D two, L one D two और डब्ल्यू वन डी वन, ये वैल्यू कैलकुलेट करनी थी, वो वैल्यू आ गई। उसी वैल्यू को मैंने ए हंड्रेड ए नाइन्टी में यूज कर लिया, वापस से सेम फॉर्मूला लगा करके। इस वैल्यू की वैल्यू पता चल चुकी थी, तो देखो ये वैल्यू यहाँ रख दी मैंने इस वाली इक्वेशन में, कितनी दस, ये हमें पता थी, रख दिया, अल्टीमेटली आंसर अट्ठारह हजार नौ सौ। तो ऐसा नहीं था कि ये रॉकेट साइंस क्वेश्चन था, ये आपसे नहीं होता, बिल्कुल होता, दो सौ परसेंट होता। थोड़ा सा, थोड़ा सा कंसेप्ट, थोड़ी सी कैलकुलेशन, ये वाला पार्ट जो मैंने आपको बताया, क्या मेरी बात समझ में आई है? तो ये इसका सोल्यूशन है। क्लियर हुआ अच्छे से? कमेंट बॉक्स में फटाफट लिखिएगा क्या ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। The number of four digit integers in the close interval this thing for, अच्छा पीएनसी का क्वेश्चन है, किसका? पीएनसी का, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का। ठीक ठीक क्वेश्चन था। Basic fundamental principle of counting जो हम लोग पढ़ते हैं फर्स्ट लेक्चर में जो पढ़ाया जाता है, ऑलमोस्ट उसी से ये क्वेश्चन आ गया। सोचो first lecture of PNC is too much important for you all. और आपने अगर ध्यान से देखा होगा दोनों पेपर में मिलाकर के अप्रॉक्सीमेटली फोर या फाइव क्वेश्चन पीएनसी प्रोबेबिलिटी के आए हैं, ठीक है। और क्वेश्चन कुछ ठीक भी आए हैं, कुछ थोड़े से बेटर भी आए हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ठीक क्वेश्चन में काउंट हुआ है, बहुत टफ नहीं था ये। अब क्वेश्चन ने क्या कहा है, दो हज़ार बाईस से लेकर के चार हज़ार चार सौ बयासी, I speak in English also, two thousand twenty two से लेकर के फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड एटी टू के बीच के जितने नंबर्स होंगे जो zero two three four six seven से बनेंगे वो कितने होंगे वो बता दो। तो मैं केस में इसको ब्रेक कर देता हूँ। पहला केस मैंने लिया कि अगर पहली चेयर कितनी डिजिट का चाहिए हमें, फोर डिजिट का। पहली चेयर पे टू को मैंने बैठा दिया और सेकंड चेयर पे मैंने जीरो को बैठा दिया। अब जब टू और जीरो बैठ चुके थे, करेक्ट है, टू और जीरो बैठ चुके थे, अगला नंबर टू टू के बड़ा होना चाहिए था। अब मेरे पास जो डिजिट्स बची हैं वो थ्री फोर सिक्स सेवन बची हैं और टू बची है, जीरो बची है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगर यहाँ पे टू बैठ गया, एक केस ले रहा हूँ, अगर यहाँ पे टू बैठ गया, अब इसमें जो भी नंबर बैठेगा, जो भी नंबर बैठेगा, क्या वो नंबर थ्री फोर सिक्स सेवन ही सिर्फ हो, हो सकता है, क्योंकि टू तो आना नहीं है, तो थ्री फोर सिक्स सेवन हो सकता है, मतलब चार ऑप्शन होगा इसको भरने के। ऐसे अगर यहाँ नंबर टू बैठा हुआ है, करेक्ट है, यहाँ पे जीरो हमने ऑलरेडी बैठा रखा था, अब मैंने अगर यहाँ पे थ्री बैठा दिया, करेक्ट है, या फोर बैठा दिया, या फाइव बैठा दिया, या सिक्स बैठा दिया, थ्री बैठा दिया या फोर बैठा दिया या सिक्स बैठा दिया, सेवन बैठा दिया, मतलब इस प्लेस को भरने के, इस प्लेस को भरने के अगर अपन ने, इस प्लेस को भरने के अपन ने अगर कितने ऑप्शन लिए, चार ऑप्शन। कौन से चार ऑप्शन लिए, तीन चार छह सात, करेक्ट है। तो अब मैं इस वाले प्लेस पे कुछ भी रख दूं वो नंबर टू जीरो थ्री से बड़ा होगा, करेक्ट है। तो उसको भरने के छह ऑप्शन हो गए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो टू के ये केस में फिर हमने अगर टू के बाद अगला नंबर टू रख दूं, करेक्ट है, जीरो को छोड़ के कुछ भी रख दूं, जीरो को छोड़ के कुछ भी रख दूं, मतलब मेरे पास पांच चॉइसेस थी, तो इसको भरने के पांच। अब हमारे पास इसको भरने के लिए कोई टेंशन नहीं, छह ऑप्शन और छह ऑप्शन। क्या ये टू वाले केसेस समझ में आए कि नहीं आए, फटाफट बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिख करके, ठीक है। केस टू मैंने बनाया है, इसको मैंने और डिफरेंट वे में वर्कआउट किया, मैं आपको सोल्यूशन दिखा दूंगा। अगर पहला नंबर थ्री रख दिया अपन ने, अब जब थ्री रख दिया तो दर्द ही नहीं है, क्योंकि थ्री रख दिया तो कोई भी नंबर थ्री का होगा, थ्री डिजिट से बनने वाले फोर डिजिट सब इसमें होल्ड करेगा। तो इसको भरने के छह ऑप्शन, इसको भरने के छह ऑप्शन, इसको भरने के छह ऑप्शन, मल्टीप्लाई कर लेंगे अपन, ठीक है। फिर अपने पास तीसरा केस आता है कि अगर अपन ने पहली डिजिट फोर बना दी, अब जब पहली डिजिट फोर बनाई है तो फोर फोर एट टू, तो देखो जीरो बैठ सकता था, कोई टेंशन नहीं। फोर फोर एट टू तो टू बैठ सकता है, कोई टेंशन नहीं। फोर फोर एट टू तो थ्री बैठ सकता है, कोई टेंशन नहीं। फोर फोर एट टू, अब फोर के बाद जैसे थ्री के बाद तुमने जो नंबर रखा फोर, तो फोर रखा तो मेरे पास रिस्ट्रिक्शन आ गई इन दो प्लेसेस की। इसके बाद तो हम आगे जा ही नहीं सकते, क्योंकि फोर के बाद अगला नंबर कौन सा बैठेगा, सिक्स, और सिक्स हमारे पास होल्ड नहीं करेगा। इसको भरने कितने ऑप्शन होंगे, छह, इसको भरने के छह ऑप्शन, करेक्ट है। ऐसे इसके केस में इसको भरने के छह ऑप्शन, इसको भरने के छह ऑप्शन, ऐसे इसके केस में इसको भरने के छह ऑप्शन, इसको भरने के छह ऑप्शन, करेक्ट है। ऐसे इस केस में जब जाएंगे, अब सुनना, four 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 eighty two, eighty two से छोटा, तो देखो सबसे बड़ा इन डिजिट से बनने वाला टू डिजिट नंबर होगा सेवेंटी सिक्स, वो एटी टू से छोटा होगा, यानी इसको भरने की कोई टेंशन नहीं, इसको भरने की कोई टेंशन नहीं। तो छह ऑप्शन है, छह ऑप्शन, यानी एक दो तीन चार, इन चारों को ऐड किया, इसको कैलकुलेट किया और इसको कैलकुलेट किया, इन सबको ऐड कर देंगे, will get the answer. क्या मेरे क्वेश्चन का कंसेप्ट आपको समझ में आया? केस कैसे हमने बनाया, क्या वो क्लियर है आपको? बहुत शानदार सिंपल सा कंसेप्ट था। आइए सोल्यूशन देख लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि इसको टू जीरो टू है तो इसको भरने के पांच चॉइसेस होंगी, इसको भरने के चार इंटू छः चौबीस चॉइसेस होंगी, ऐसे इसको भरने के एक सौ अस्सी आएंगे। केस फॉर्मेशन है सारा, सारा का सारा केस फॉर्मेशन है, छत्तीस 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 छत्तीस, और सबको ऐड करेंगे, अल्टीमेटली आंसर कितना आएगा, फाइव सिक्स नाइन। क्लियर? तो ध्यान से क्वेश्चन को समझ लें। मैं पीपीटी को रिपीट कर दे रहा हूं। पहली पीपीटी ये थी जो मैंने आपको सोल्यूशन दिया है, और ये वो पीपीटी है जिसमें आपको सोल्यूशन मिल रहा है, ठीक है। जो मैंने आपको बताया था उसी कंसेप्ट को यहाँ पे यूज किया गया है, ठीक है।
एक सेकेंड, क्या यहाँ पे मैंने कुछ गड़बड़ की है? पांच केस आएंगे, टू तो आएगा नहीं, थ्री फोर सिक्स सेवन आएगा। क्लोज इंटरवल लिखा है ना, तो टू भी आएगा, तो उसको भरने के पांच ऑप्शन होंगे भाई साहब, क्योंकि टू भी आएगा बच्चों, यहाँ टू बैठेगा, टू करेक्ट है। तो देखो पहले केस में से पांच लिखा हुआ है, तो ये जो पांच लिखा हुआ है ये पांच इसीलिए लिखा हुआ है, टू जीरो टू के बाद पांच, टू जीरो के बाद चौबीस, टू जीरो के बाद चौबीस। अगला केस टू के बाद five into six into six, two के बाद five into six into six, फिर थ्री का केस आ गया six into six into six, फिर फोर के चार केस आ गए जो मैंने आपको पीछे चार केस बताए थे, ये करेक्ट है, छः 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 चार केस आ गए, इनको ऐड कर दिया उसने, और टोटल आंसर आता है इसका फाइव सिक्सटी नाइन। कितना आया था? फाइव सिक्सटी नाइन ही आया था शायद, फाइव सिक्सटी नाइन। तो होपफुली कई बच्चों का क्वेश्चन करेक्ट होगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। एट क्वेश्चन, अच्छा हाँ ये तो बहुत ही क्वेश्चन तो सिंपल था बच्चों आपने, लेकिन कई बच्चों ने इस क्वेश्चन को लॉन्ग इंटरप्रिटेट किया था, और मैंने जब फोन पे बात करी थी तो कईयों ने मुझसे बोला कि सर एसओटी का क्वेश्चन आया था। सरप्राइजिंगली एसओटी का क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं है ये, और आप ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो ये क्वेश्चन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का है। कैसे है आइए देखते हैं, और सोल्यूशन भी उससे बहुत जल्दी और बहुत ईजी आ गया है। उससे बोला एक ट्रायंगल है जिसका एक एंगल 90 डिग्री है और दो साइड दे रखी है। तो बच्चा जब भी ट्रायंगल का एंगल और 90 डिग्री दो साइड दे रखी है तो हम ट्रायंगल को हमेशा कोऑर्डिनेट एक्सिस पे ईजिली मान सकते हैं। तो आपने मान लिया इसको, ये बी था, और इसको मान लिया हमने ए था, और इसको मान लिया हमने सी था, तो इसका कोऑर्डिनेट हो गया वन कॉमा जीरो और इसका कोऑर्डिनेट हो गया जीरो कॉमा थ्री। अब उसने बोला है कि if a circle of radius r touches the sides A B and A C and also touches internally the circumcircle of the triangle, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसका सर्कम सर्कल बना दिया। तो एक सर्कम सर्कल इसका आएगा, राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसका सर्कम सर्कल ये ग्रीन कलर से आ गया, इसको मैंने एस लिख दिया। अब अगर किसी ने मुझसे पूछा सर इस एस की इक्वेशन बताओ, तो डायमेट्रिकली एंड पॉइंट पता है हमें, अगर डायमेट्रिकली एंड पॉइंट पता है तो हम सर्कल इक्वेशन ईजिली लिख सकते हैं। तो I get the value x minus one into x plus का y minus three into y equals to zero. कोई पूछेगा सर इस सर्कल को थोड़ा सुंदर बना दे, तो सुंदर बना देते, ठीक है चलो भाई लो सुंदरता, सुंदर है ये सर्कल, ठीक है। कोई बोलेगा सर इसका सेंटर बता दो, अरे भाई सेंटर तो इसका मिड पॉइंट ही होगा, बताने की जरूरत तो है नहीं मुझे। खैर कोई बोल रहा है तो मैं बता देता हूँ, चलो सेंटर कितना आएगा, सेंटर आएगा one by two comma three by two. अच्छा कोई कहेगा सर इसकी रेडियस बता दो, लगे हाथ आप खाली तो खड़े हो, अरे भाई खाली नहीं खड़ा हूँ मैं, ध्यान से देखिएगा आप, इसको मैं एस वन मान रहा हूँ, ठीक है। इस सर्कल को मैंने एस वन मान लिया, तो इस सर्कल के करस्पॉन्डिंग इसकी जो रेडियस आ जाएगी आर वन, वो आर वन आ जाएगी इसका हाफ, ये कितना होगा तीन नौ एक दस, रूट टेन बाई टू, तो रूट टेन बाई टू ये इसकी रेडियस आ गई। तो भाई सेंटर आ गया, रेडियस आ गया। चलो भाई आगे बढ़े। आगे उसने हमसे बोला है, क्या बोला है भाई, आगे हमसे बोल रहा है, आगे हमसे बोल रहा है क्या व्हाइट कलर से, कि अब हमें एक सर्कल चाहिए जिसकी रेडियस क्या हो आर। क्या कर रहा हो वो, वो ए बी को भी टच करे, वो ए सी को भी टच करे और इस सर्कल को इंटरनली टच करे। तो कुछ ऐसी फोटो बन के आएगी, यूं रैंडम फोटो बनाई मैंने, ध्यान से देखो, ये यहाँ टच कर रहा है, यहाँ टच कर रहा है, यहाँ टच कर रहा है, मान लेना लग नहीं रहा भाई साहब।
अब जरा इस क्वेश्चन को तमीज से घूरो, अरे घूर लिया तो देखो ध्यान से, अगर मैं आपसे पूछूं इस सर्किल की इक्वेशन बताओ तो क्या इसका सेंटर आपको पता है? ऐसा सर्किल जो कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करता है उसका सेंटर क्या होता है? आर कॉमा आर, और उस सर्किल की रेडियस भी क्या होती है? आर। तो सर्किल इक्वेशन आ गई x square plus y square minus two x r minus two y r plus r square equals to zero, जिसका सेंटर क्या निकल के आया? आर कॉमा आर, और जिसकी रेडियस क्या निकल के आई? रेडियस को मान लो मैं आर से लिख दे रहा हूं आर। अब उसने बोला ये दोनों एक दूसरे को इंटरनली टच करते हैं, तो भाई इंटरनली टच करने की कंडीशन क्या होती है? दो सर्किल अगर एक दूसरे को इंटरनली टच करते हैं तो दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस दोनों की रेडियस के डिफरेंस के बराबर होना चाहिए। बस ये कंसेप्ट लगाइए और गेट द आंसर। चलिए कंसेप्ट समझ में आ गया, क्या किया मैंने, दोनों सर्किल निकाले, दोनों के सेंटर पता कर लिए, दोनों की रेडियस पता कर ली और ये कंडीशन लगा दी। ये कंडीशन क्यों लगी है? क्योंकि उसने बोला है कि कैसे टच कर रहा है, touches internally, touches internally. Clear? चलिए भाई सामने फोटो बनी हुई है, ध्यान से ऑब्जर्व करें। क्या मेरा पहला सर्किल सही था? बिल्कुल सही था। सर्किल बड़ा था, उसका centre one by two comma three by two हमारा भी आया था क्या? बिल्कुल आया था। Radius root ten by two, radius root ten by two. शानदार बात भाई। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सर्किल हमारा radius r r, radius r, तो दूसरा सर्किल हमारा आया है नौवां सर्किल। अच्छा मैंने इसको शायद नामकरण उल्टे कर दिए, कोई बात नहीं। आर स्क्वायर, इसका सेंटर आर आर आ गया, रेडियस आर आ गई, C C one is equal to, ये सी सी वन लिखा हुआ है, C one, C C one is equal to modulus of r minus r one. बस इक्वेशन बनाएंगे आर की, आर की वैल्यू आ गई, आर इज इक्वल टू आ गया four minus root ten. Simplify करके क्वाड्रेटिक को सॉल्व करना है, एक रूट जीरो आएगा, आर पॉजिटिव था, जीरो हो नहीं सकता है। दूसरा रूट फोर माइनस रूट टेन आएगा जिसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आ जाएगी जीरो पॉइंट एट फोर। तो अगर मुझसे कोई पूछता सर ये लेवल वाइज क्वेश्चन क्या है, तो मैं बोलूंगा अगर किसी ने एसओटी से सोचा है तो ऑब्वियस सी बात उसका गलत हुआ होगा या उसने छोड़ा होगा, क्योंकि उसने ट्रायंगल अगर ऐसे बना लिया होगा। लेट मी एक्सप्लेन, अगर उस बच्चे ने ट्रायंगल ऐसे बना दिया कि सर ये 90 ले लिया मैंने, ये ए, ये बी, ये सी, ये एक सर्कल सर्कल मैंने ऐसे बना दिया और फिर ए बी को टच कर इसको टच किया तो मैंने दूसरा सर्कल ऐसे बना दिया। अब अगर तुमने ऐसी फोटो बना करके क्वेश्चन खेलना चाहा तो ऑब्वियस सी बात है फंसोगे। भाई साहब right angle triangle, right angle triangle हमेशा ध्यान रखना आपको, राइट एंगल ट्रायंगल है तो कोऑर्डिनेट एक्सिस पे खेलो जितनी आसानी से खेल सकते हो, फटाफट खेलो, ठीक है। तो होपफुली कई बच्चों का क्वेश्चन करेक्ट होगा, जिनका नहीं करेक्ट है कोई परेशान होने की बात नहीं है, ध्यान से देख ले और सोल्यूशन को समझ ले। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंसीडर द इक्वेशन. ओहो अरे भाई ये तो डेफिनेट इंटीग्रेशन मिल गया भाई साहब, कैलकुलस तो वैसे ही बड़ी मुश्किल से थोड़ी थोड़ी आई है, मतलब जो एक्सपेक्टेशन थी उतनी नहीं आई, आप लोग ये बोल सकते हैं, इसलिए कैलकुलस को तो बहुत ध्यान से आपको देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो डेफिनेट इंटीग्रेशन आया है वन से ई एल एन एक्स की power one by two x into a minus L N x की पावर थ्री बाई टू का whole square d x is equals to one, a belongs to minus infinity से जीरो से लेकर के वन से इन्फिनिटी। और क्वेश्चन पूछा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है आपको इस क्वेश्चन में, सीधे सीधे इस वाली क्वांटिटी को टी टी मान लो। मैंने इसको दो स्टेप में किया था, मैंने क्या किया, मैं थोड़ी सी बेवकूफ़ी कर गया सॉल्व करते वक्त। मैंने इसको एल एन एक्स को पहले मान लिया टी स्क्वायर, फिर हमारा क्वेश्चन कन्वर्ट हो गया तो हमने इसको लिख दिया t into two t into d t, नीचे एक्स आ गया ई की पावर टी, शायद टी माना था मैंने, if I am not wrong, let me remember, not remember right now, into a minus का ये बन गया था टी, टी की पावर थ्री बाई टू, जिसको थ्री लिख करके होल स्क्वायर लिख दिया और डी टी, और लिमिट हमारी चेंज हो जाएगी, वन रखने पे जीरो आ जाएगी और ई रखने पे वन आ जाएगी। फिर हमने इसको वापस से माना था, बेवकूफ़ी करी थी मैंने, थोड़ी सी कैलकुलेशन करते थे, पे, पेपर सॉल्व करते वक्त सच्चाई बता रहा हूँ आप लोगों को, आप लोगों को लगेगा कि सर तो ऐसे बोल रहे हैं, सर ऐसे नहीं बोल रहे, मैं जो सॉल्व कर रहा था उस समय मेरा दिमाग भाई आपके सामने क्वेश्चन पेपर मेरे सामने आया, मैंने भी फटाफट करने की कोशिश करी, जल्दी जल्दी करें, आपके पास पहुंचे, सोल्यूशन पहुंचे आपके पास। तो फिर मैंने दोबारा देखा, मैंने कहा क्या बेवकूफ़ी कर दी मैंने, तो ये तो सीधे सीधे दिख रहा था मुझे ए माइनस टी क्यूब को अगर मैं जेड मान लेता उससे मैनिपुलेट हो जाता। तो बस दो सब्स्टिट्यूशन करना है और इसको वन से इक्वेट कर देना, हमारा आंसर आ रहा था। क्या हुआ है ये मैं आपको करके दिखा देता, सामने दिखा देता हूँ सोल्यूशन, इसका कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया। फिर हमें ऑप्शन चेक करने थे इसमें और कुछ नहीं करना था। तो देखिए मैंने वही बोला था, एल एन एस को मैंने टी माना था, not T square, L N S को मैंने टी माना, एल एन एस को टी मानते ही हमारे पास ये आ गया, लिमिट चेंज कर दी, क्वेश्चन देखिए ऐसे बन गया। फिर मैंने ए माइनस टी की पावर थ्री बाई टू को वापस से जेड माना, लिमिट वापस से चेंज करी, क्वेश्चन को वापस से प्रोसीड कराया। जब ये करा अपन ने तो इससे क्या एक्सप्रेशन आई हमारे पास, सिंप्लीफाई करते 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 फाइनली हमारे पास एक क्वाड्रेटिक आ गई। ये कुछ भी नहीं किया, ध्यान से फिर से देखना मैंने क्या किया, पहला सब्स्टिट्यूशन मतलब मैंने गलत कर दिया, थोड़ा सा लेंदी कर दिया, गलत वर्ड की जगह मैं बोलूँ लेंदी कर दिया। मुझे इसी स्टेप में इसी क्वेश्चन को प्रोसीड करना चाहिए, मतलब मुझे क्या मानना चाहिए था, मुझे मानना चाहिए था ए की power a times L N x की power three by two is equals to z, इससे क्वेश्चन प्रोसीड करना चाहिए था क्योंकि ऊपर एल एन एक्स की पावर हाफ बैठा है जो कि यहाँ से एडजस्ट हो जाता। खैर कोई बात नहीं, जो किया वो किया। फिर हमने दूसरा सब्स्टिट्यूशन किया, ए माइनस टी, टी में कन्वर्ट किया, टी को वापस से सब्स्टिट्यूशन किया और सब्स्टिट्यूशन करने के बाद हमने सिंप्लीफाई किया है, इंटीग्रेशन किया है, नॉर्मल इंटीग्रेशन है, बहुत नॉर्मल इंटीग्रेशन है, इसलिए मैं इसको कर नहीं रहा हूँ, टाइम नहीं वेस्ट कर रहा हूँ आपका, ठीक है। प्रोसीड किया, सिंप्लीफाई किया, क्वाड्रेटिक आ गई, इस क्वाड्रेटिक के दो रूट्स आ गए, एक आ गया three plus root three by six, एक आ गया three minus root three by six, एक की दो वैल्यू आ गई, एक आ गई वन पॉइंट फोर फाइव, एक आ गई जीरो पॉइंट फोर फाइव। उसने क्वेश्चन में शायद कुछ दिया था, क्या दिया था, हाँ अब ध्यान से देखना, इसमें एक चीज थी काम की, क्या थी वो मैं बता रहा हूँ। जो अपनी एक ही दो वैल्यूज आई हैं, zero point one point four five one minus का zero point four five approximate values आई हैं, तो हमारे पास जो एक वैल्यू आई है, एक आई है वन पॉइंट फोर फाइव और एक आई है एक की वैल्यू माइनस का जीरो पॉइंट फोर फाइव। बस हमें ये चेक करना था कहीं, देखो क्वेश्चन थोड़ा सा सुंदर बनता अगर इस रेंज को थोड़ा सा थोड़ा सा चेंज कर देते तो बच्चा यहाँ पे क्रॉस चेक करता फिर। अब उसने डायरेक्टली देख लिया या थोड़ी सी मैनिपुलेशन और आना चाहिए तो 0.45 माइनस का इस इंटरवल को सेटिस्फाई कर रहा है और 1.45 इस इंटरवल, यानी दोनों एक ही वैल्यू एक्सेप्ट करी जाएंगी। अब क्योंकि दोनों एक ही वैल्यू एक्सेप्ट करी जाएंगी तो बच्चा विदाउट ट्रू। भाई साहब पहले भी बताया था मैंने आपको <clears throat> true and false के क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं कि which of the following are false, incorrect, correct, true, ये सब ध्यान रखना चाहिए। तो मल्टीपल करेक्ट में ये कंसेप्ट तो बहुत ही प्यारा होता है। खैर उसने बोला no a satisfy the above equation, है ही नहीं भाई, झूठ बोल रहा है, दो इक्वेशन तो आई चुकी है, फालतू बातें कर रहा है। An integer a satisfy the above equation and integral value of a, integer a का मतलब इंटीग्रल वैल्यू, अरे भाई साहब कोई भी इंटीग्रल वैल्यू नहीं है तो ये भी झूठ बोल रहा है वो। एन इरेशनल नंबर, अच्छा भाई इरेशनल नंबर, ओके मेरा तो डैश में आ गया। अरे नहीं भाई, आपका क्वेश्चन का आंसर डैश में नहीं आया है, आपके क्वेश्चन का आंसर ये बैठा हुआ है। और भाई साहब ये कैसी वैल्यूज हैं, ये वैल्यूज है इरेशनल वैल्यूज, यानी कि आपका सी आंसर करेक्ट होगा। कई बच्चों ने ये गलती करी होगी शायद बेसिक मिस्टेक, क्योंकि उन्होंने कैलकुलेशन कर ली होगी, उनको ध्यान नहीं दिया कि रूट थर्टी थ्री बैठा हुआ एक इरेशनल नंबर देगा। More than one a satisfy the equation, हाँ भाई साहब दो वैल्यू सेटिस्फाई करेगा सी, यानी करेक्ट आंसर क्या आएगा इसका, सी और डी आएगा। बढ़िया क्वेश्चन था, सिंपल सा क्वेश्चन था, सबका सही हुआ होगा होपफुली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
आइए बच्चों, अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। सो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये है सीक्वेंस एंड प्रोग्रेशन का। लेट से पहले क्वेश्चन रीड करते हैं, देखिए अच्छे से। Let A one, A two, A three be an arithmetic progression. A one, A two, A three क्या है? अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की टर्म्स हैं, जिसका आपको फर्स्ट टर्म दे रखा है सेवन और उस एपी का कॉमन डिफरेंस दिया है eight. T one, T two, T three be such that, एक और कोई डिफरेंट डिफरेंट सीरीज है जिसमें फर्स्ट टर्म उस सीरीज का वन है एंड एक रिलेशन दिया हुआ है T n plus one minus T n is equals to A n and this is valid for all n greater than equals to one. मतलब हम एन को वन टू थ्री जो भी है रख सकते हैं। तो हमें ऑप्शंस चेक करने हैं कि which of the following options is are true, right. अब देखिए ए और सी जो ऑप्शंस हैं जिसमें अपन को टी ट्वेंटी और टी थर्टी निकालना है, मैं कह रहा हूं कि अगर अपन को टी ट्वेंटी निकालना है और इधर ऑलरेडी एक टर्म और उससे प्रीवियस टर्म का डिफरेंस हमें पता है, तो हम इसमें difference of method of difference जो होता है बेसिकली उसका यूज कर सकते हैं। What you can do is आप इस इक्वेशन के अंदर just put the values of n starting from one. N की वैल्यू वन रखेंगे तो क्या मिलेगा, आप देखिए एन को वन रखेंगे तो you will get T two minus T one is equals to A one. अब एन को टू रखेंगे तो you will get T three minus T two is equals to A two and so on, because we need to get the value of T twenty. N को रखें नाइनटीन, एन को नाइनटीन रखेंगे तो T twenty minus T nineteen will be is equals to what, A nineteen. और इन सबको प्यारे बच्चों क्या कर दो, ऐड कर दो। इन सबको क्या कर दो, सब टर्म्स को ऐड कर दो तो आपको ये दिखेगा कि ये जो ऐसे टर्म्स हैं डायगनली ये सब कैंसिल हो जाएंगे। आपको बिल्कुल बढ़िया से ये पैटर्न पता है, आप इस पैटर्न का यूज कर सकते हैं। मेरे हिसाब से आपको बहुत आराम से समझ में आ गया होगा। जैसे ही आप इन सबको ऐड करेंगे, T1 की एक्चुअली बच्चों क्या है वैल्यू पता है, राइट हैंड साइड में a1 plus a2 plus a3 a19 will become the sum of n terms of an arithmetic progression. Already दिया है क्वेश्चन में, यहां देखो a1 a2 a3 क्या है AP में। जैसे ही हमें क्वेश्चन का तरीका हिट करता है फटाफट कैलकुलेशन करना है अपन को, ताकि हम, अ, ए और सी में से जो ऑप्शन कैलकुलेशन फास्ट कर सकते हैं एटलीस्ट वो तो जल्दी से करें, ठीक है ना। तो फटाफट से इनको हमने जोड़ दिया, तो यहां से हमारे पास T twenty minus T one will become sum of an n how nineteen terms. तो nineteen by two into two times of a, a कितना दिया हुआ है seven plus n minus one into common difference d is eight, right. तो आप टी वन की वैल्यू रखिए, इसको कैलकुलेट करिए। जैसे ही आप कैलकुलेट करेंगे, ये मैंने आपके लिए सॉल्व कर रखा है, the sum of this T twenty comes out to be one thousand five hundred and four. A option में लिखा हुआ है sixteen hundred and four, that means A option is not the right option. ऐसी टी थर्टी करना है तो इसमें कंटिन्यू करिए, एन की वैल्यू जैसे अभी हमने नाइनटीन रखी थी, लास्ट में आप इस सीरीज में चलते जाइए, एन की वैल्यू ट्वेंटी नाइन रखिए, ट्वेंटी नाइन रखेंगे वही सब टर्म्स कट जाएगा। राइट हैंड साइड में एपी के फर्स्ट ट्वेंटी नाइन टर्म्स का सम आएगा, तो वैसे ही हम ट्वेंटी नाइन टर्म्स का सम कैलकुलेट करेंगे, इसकी वैल्यू आ जाएगी three thousand four hundred and fifty four. C option में यही लिखा हुआ है, तो this will be the right answer, right. अब हम आते हैं हमारे ऑप्शन बी और डी पर। अब इसमें आप देखिए हमें क्या सॉल्व करना है बच्चों, इसमें हमें सॉल्व करना है सिग्मा ऑफ टी के, जो टी के है हमें उसका सिग्मा सॉल्व करना है, राइट। तो अब हम क्या करते हैं, देखिए हमारे पास सबसे पहले अगर आप इस इक्वेशन को देखें और इस इक्वेशन में आप n को सबसे पहले वन रखें तो T2 की वैल्यू अपने पास कितनी आएगी बेटा, a1 plus T one, correct आएगी नहीं आएगी? T2 की वैल्यू आ रही है a1 plus T one, right. अच्छा, अब उस इक्वेशन में थ्री रखेंगे तो T3 की वैल्यू हमारे पास कितनी आएगी बच्चों, T3 की वैल्यू आएगी हमारे पास a2 plus T two, और T2 खुद किसके इक्वल था, a1 plus T one, तो a1 plus A two plus T one, this becomes the value of T three. ऐसी T4 जब आप रखेंगे तो आप देखेंगे कि वो वाली, वो वाली value A three plus T three आएगी। ए थ्री तो था ही, और टी थ्री की जगह ये वाली वैल्यू रख दूं तो A two plus A one plus T one आ जाएगा। तो यहां से मुझे एक जनरल टी के पता चल गया बच्चों कि वो जो होगा वो T one plus A one plus A two plus A three up till A of K minus one के इक्वल होगा, करेक्ट। समझ में आ गया कंसेप्ट। अब जैसी मुझे टी के पता चला, भाई टी वन की वैल्यू तो मुझे थ्री दे रखी है और ये एपी के फर्स्ट के माइनस वन टर्म्स का सम हो गया, तो K minus one by two into two times of A फर्स्ट टर्म आपको 7 दे रखा था, तो 2 times of a plus n minus one into common difference d eight. जैसे ही आप इसको सॉल्व करेंगे यहां से आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, टी के की वैल्यू आ जाएगी, जो कि एक के में क्वाड्रेटिक आएगी। और हमें बी और डी जो ऑप्शन है उसमें सिग्मा टी के जो है वो सॉल्व करना था। तो आइए देखते हैं, हमने टी के की वैल्यू निकाल ली थी और टी के की वैल्यू निकालने के बाद हमने उसमें सिग्मा जो है वो ऑपरेट कर दिया। Sigma n square, sigma n और कांस्टेंट का जो आएगा सिग्मा वो यूज किया। अगर हमें 30 टर्म्स का सिग्मा यूज करना है तो हम उसमें एन को 30 रख देंगे। बी ऑप्शन के अंदर हमें ये सिग्मा मैंने देखिए पूरा कैलकुलेट कर रखा है, जैसे मैं कि मैंने आपको बताया था, सिग्मा टी वन आएगा प्लस ये टी के था, सिग्मा करेंगे तो सिग्मा ऑफ थ्री के प्लस पूरे टर्म का सिग्मा हमने यूज कर लिया है। और इसमें बी ऑप्शन में फर्स्ट 20 टर्म्स का सम निकालना था तो उसका सिग्मा यूज करके के को 20 रखा, value comes out to be 10,510। D option में value comes out to be 35615। तो अगर आप ऑप्शन चेक करेंगे इसके अंदर 35615 D is wrong, B option is correct. तो the correct answer for this question will become B option and C option. Okay, चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अब ये जो क्वेश्चन है वाली भाई बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत सही कंसेप्ट है और बहुत ध्यान से आपको इसको समझना पड़ेगा और इसके ऑप्शंस एनालाइज करने पड़ेंगे। देखिए क्या क्वेश्चन है, थ्री डी का है। P1 and P2 be the two planes given by, हमें दो प्लेन्स की इक्वेशंस दे रखी है और क्वेश्चन कह रहा है which of the following straight lines, हमें ऑप्शंस के अंदर चार स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन दे रखी है, can be an edge of some tetrahedron whose two faces lie on P1 P2। जो हमें दो प्लेन्स की इक्वेशन दे रखी है वो हमारे टेट्राहेड्रन के दो फेसेस अगर हैं, लेट से ये हमारा एक टेट्राहेड्रन है, ठीक है, बहुत ध्यान से समझना बच्चों, ए बी सी डी, ठीक है क्या, ए बी सी डी हम इसे मान लेते हैं, ए बी सी डी हम इसे मान लेते हैं। और अब हम दो प्लेन्स इसमें मान लेते हैं, एक ये P1 plane है, एक ये P2 plane है, ठीक है। लेट से जो ए बी सी है ये तो P1 plane है और ए सी डी जो है ये P2 plane है, ठीक। अब एजेस, I hope आप जानते हैं कि एजेस क्या होती है, राइट। जैसे ये जो है ये एक एज है ना, ये एक एज है, ये भी एक एज है, ये एक एज है। कितनी एजेस आती हैं टेट्राहेड्रन में? I think आप सबको पता है 6 एजेस आती हैं, ठीक है। अच्छा, इन 6 एजेस में से ये देखिए 1 2 3 3, ये भी मान सकते हैं 4, 1 2 3 4 5, 5 एजेस। एक तो जो ये होगी एज, ये तो खुद लाइन ऑफ इंटरसेक्शन ही होगी, P1 और P2 का क्या होगी, लाइन ऑफ इंटरसेक्शन। उसके अलावा जो 4 एजेस हैं वो सारी एजेस या तो P1 plane में कंटेन हो रही होगी या P2 plane में कंटेन हो रही होगी, या तो P1 plane में या P2 plane में कंटेन हो रही होगी। और एक एज जो है वो सामने बी डी वो ना तो P1 plane में ना P2 plane में, पर हाँ P1 और P2 को इंटरसेक्ट करके जा रही है एक तरह से उस टाइप की लाइन। तो हमसे पूछ रहा है कि ये जो चार ऑप्शंस हैं लाइंस में, इन चार लाइंस में से कौन सी लाइन इस टेट्राहेड्रन की एज हो सकती है, राइट। देखिए सबसे पहली बात जो कंसेप्ट है, जो भी हमारी एज होगी, जैसे मान लीजिए BD की हम बात करते हैं, तो BD जो होगा वो AC के साथ क्या हो सकता है, स्क्यू लाइन हो सकती है। अगर हम पीछे वाले की बात करें सबसे पहले जो P1 P2 में नहीं थी, तो वो जो लाइन है वो स्क्यू लाइन है विद AC, तो it can be a skew line with AC। तो हम पहले क्या करते हैं ना, P1 P2 का इंटरसेक्शन लाइन जो है उसकी इक्वेशन फाइंड कर लेते हैं। लाइन की इक्वेशन के लिए हमें क्या करना है, P1 और P2 के नॉर्मल वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो इस लाइन की पैरेलल डीआरस हमें पता चल जाएंगे, ठीक है ना। ये देखिए हमने कैलकुलेट कर रखा है, line of intersection of P1 और P2 calculate करना था हमको, तो line of intersection P1 P2 calculate करने के लिए हमने क्या किया है, <clears throat> planes के नॉर्मल वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट किया है, ठीक। ये लीजिए हमने जैसी क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट किया, आई जे के लिखा 10 15 12 are the DRs of the first normal plane का, minus two five and four are the DRs of the normal of the second plane. अब हमने क्रॉस प्रोडक्ट से सॉल्व किया तो जो नॉर्मल वेक्टर आ रहा है वो आ रहा है जीरो, दोनों प्लेन्स के नॉर्मल जो आ रहा है that is zero comma minus four comma five which becomes the DRs of the line AC. Edge AC जो है ये जो मैंने बनाई इसके डीआरस हो गए। और हमें अब इन दोनों प्लेन पे एक कॉमन पॉइंट निकालना है, तो अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो एक पॉइंट है, राइट, जो इन दोनों प्लेन्स को सेटिस्फाई करता है। एक्स को जीरो, वाई को फोर, जेड को जीरो रखेंगे तो, और ऐसी दूसरे में रखेंगे तो ये पॉइंट दोनों को सेटिस्फाई करता है। तो वो जो लाइन हो गई बेसिकली वो इसके पैरेलल और जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो से पास करने वाली लाइन हो गई, ठीक है। अच्छा, now any line which cuts AC, अब कोई भी लाइन, पहले तो मैं स्क्यू लाइन की बात कर रहा था, जैसे मैं आपको ऑप्शन से चेक करवा के बताता हूँ। लेट से ए ऑप्शन में लाइन की इक्वेशन थी x minus one upon zero, y minus one upon zero, z minus one by five. तो मैंने इसको लैम्डा मान लिया और इसके ऊपर कोई भी एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकाल लिए one comma one comma five lambda plus one, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, एसी लाइन की इक्वेशन मैं लिख ही सकता था। एसी लाइन की इक्वेशन मैंने जैसे बोला जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो से पास कर रही है और हमने ये देखिए डीआर कैलकुलेट करे थे बच्चों zero comma minus four comma five. तो लाइन की इक्वेशन लिख ली, एसी लाइन की इक्वेशन हमने लिख ली, ठीक है। अच्छा, एसी लाइन की इक्वेशन लिखने के बाद <clears throat> हमने ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट को हमने इस लाइन की इक्वेशन में रख के चेक किया। जब रख के चेक किया तो हमें कोई लैम्डा की वैल्यू नहीं निकली। इसका मतलब जो ए ऑप्शन में लाइन दे रखी है वो लाइन एसी को इंटरसेक्ट नहीं कर रही, इंटरसेक्ट नहीं कर रही मतलब वो उसके साथ स्क्यू लाइन है। तो मैंने क्या बोला था, अगर वो स्क्यू लाइन है तो इसका मतलब क्या वो इस लाइन की इक्वेशन हो सकती कि नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है ना, क्योंकि एसी के साथ ये वाली जो एज है that is a skew edge, skew line बोल सकते हैं, तो वो आंसर हो सकता है। तो इसका मतलब ए ऑप्शन हमारा पॉसिबल आंसर है, it can be a line, right. अच्छा, अब अगर हम बात करते हैं, देखिए इन वाली एजेस की, ए बी वाली एज मान लीजिए, ए डी एज मान लीजिए, ये वाली एज मान लीजिए, ये वाली एज मान लीजिए, तो ये वाली जितनी भी लाइंस होंगी ये उस प्लेन में P1 में P2 में या तो लाई करनी चाहिए, ठीक है ना। तो मतलब बेसिकली या तो उनका डॉट प्रोडक्ट जो होगा प्लेन के साथ वो क्या होना चाहिए, प्लेन के नॉर्मल्स के साथ वो जीरो होना, ठीक है ना। <clears throat> अब जैसे सी ऑप्शन में अगर अपन चेक करें, सी ऑप्शन में जो लाइन, या आप जैसे डी ऑप्शन में बताता हूं आपको, डी ऑप्शन देखिए, डी ऑप्शन के अंदर आप डी आर देखिए one comma minus two comma three, one comma minus two comma three का डॉट प्रोडक्ट जब आप माइनस टू फाइव और फोर के साथ करेंगे, one minus two minus two minus two and five minus ten and three plus four twelve, तो ये वाली लाइन जो आ रही है इस प्लेन के परपेंडिकुलर आ रही है, मतलब this line lies in the, is perpendicular to, basically this line lies in the plane P two हो सकती है, मतलब हो सकती है। वो चेक कैसे करेंगे कि कोई भी पॉइंट जो है वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा है, कोई भी पॉइंट फोर्थ का इसको सेटिस्फाई, तो इसमें पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो से लाइन पास कर रही है और हम जानते हैं जीरो फोर जीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा था, तो इसका मतलब लाइन जो है वो प्लेन में भी लाई कर रही है, पॉइंट भी, क्योंकि लाइन के ऊपर एक जो पॉइंट है वो प्लेन में सेटिस्फाई कर रहा है, राइट। तो इसका मतलब जो हमने बोला था इसमें से या इसमें से या जो भी P2 में और कोई, हाँ यही दोनों, इन दोनों में से ये वाली लाइन हो सकती है, तो इसका मतलब डी आंसर भी हमारा हो सकता है, it can be a possible edge, ठीक है। अच्छा, अब सी ऑप्शन में क्या दिक्कत है, जब सी ऑप्शन वाली आप लाइन देखेंगे तो वो जो सी ऑप्शन में लाइन है माइनस टू फाइव और फोर, उसके लाइन के डीआर हमें गिवन है, तो minus two comma five comma four जो है वो क्योंकि हमें लाइन के डीआरस गिवन है <clears throat> और ये वाले जो डीआरस हैं हमने एसी की जो डीआरस निकाले थे उसके साथ डॉट प्रोडक्ट करने पे जीरो आता है, मतलब this line is basically perpendicular to AC, AC के परपेंडिकुलर है और ये लाइन जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो से पास करती है। अच्छा, जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो बच्चों आपको पता है जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो जो था वो दोनों प्लेन्स को सेटिस्फाई कर रहे हैं, जीरो कॉमा फोर कॉमा जीरो, मतलब दिस लाइन की equation is perpendicular to AC and it is passing through zero four zero and zero four zero was basically lying on this line, इसी लाइन पे कहीं ना कहीं लाई कर रहा था जीरो फोर जीरो और इसके परपेंडिकुलर है। अब इसकी परपेंडिकुलर है तो इसका मतलब वो P1 और P2 में तो लाई कर ही नहीं सकती, भाई P1 P2 प्लेन में कैसे लाई कर सकती है वो, तो इसका मतलब C जो लाइन है ये किसी टेट्राहेड्रन की एज नहीं हो सकती, राइट, ये किसी की एज नहीं हो सकती। ऐसी आप ए ऑप्शन चेक करेंगे तो ए जो है वो भी AC के साथ स्क्यू लाइन बना लेगी, तो अगर वो स्क्यू लाइन बनाएगी वो आपको चेक करना पड़ेगा, जैसे कि मैंने आपको बी ऑप्शन में चेक करके बताया था, तो वो भी एक टेट्राहेड्रन की एज हो सकती है।
तो बेसिकली जो लाइन स्क्यू लाइन है या तो वो एज होगी या वो P1 और P2 में कंटेन हो रही हो, राइट, और वो बेसिकली <clears throat> P1 P2 में कंटेन हो रही हो और AC को इंटरसेक्ट करे, AC को इंटरसेक्ट करे, तो वो वाली लाइन भी हमारा आंसर हो सकती है। तो उसके अकॉर्डिंग आप आंसर चेक करेंगे तो A, B और D इसके आंसर आएंगे, C line पॉसिबल नहीं है, ठीक है। आइए बच्चों बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Next question again it is a question of 3D। बहुत बढ़िया तरीके से क्वेश्चन uh, जो है फ्रेम किया गया था। आइए देखते हैं क्वेश्चन में पहले तो पूछा क्या है और हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। Let S be the reflection of a point Q with respect to a plane. एक प्लेन की इक्वेशन आपको गिवन है, अभी हम ये देखते हैं प्लेन है क्या एक्चुअली, और S is the reflection of point Q। Q कोई पॉइंट है और S इस पॉइंट का प्लेन में रिफ्लेक्शन है, ठीक है ना, इमेज है बेसिकली, है ना। इमेज का जैसे ये क्वेश्चन आता है एक तो फॉर्मूला दिमाग में आ जाना चाहिए, x minus x one by A, y minus y one by B, वो आपको पता है, राइट। आगे बढ़ते हैं, क्या है, where T and P are real parameter. सबसे पहले तो इस प्लेन की इक्वेशन को ना डिकोड करना है ध्यान से। आर वेक्टर मतलब, आर वेक्टर मतलब कोई भी वेरिएबल पॉइंट है, x i cap plus y j cap plus z k cap. तो अगर अपन दोनों तरफ से i cap j cap k cap के कोफिशिएंट्स कंपेयर करें, टी और पी उसने बोला कोई भी रियल पैरामीटर्स है। एक काम तो आप ना इसमें क्या कर सकते हैं, देखिए कि अगर आप टी और पी की कोई भी पर्टिकुलर दो अलग अलग वैल्यूज मान लीजिए, तो आपको दो पॉइंट्स जो है, दो या तीन जो भी है टी और पी के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के लिए, आप प्लेन के ऊपर डिफरेंट तीन पॉइंट्स के पोजीशन वेक्टर्स निकाल सकते हैं। अगर प्लेन के तीन डिफरेंट पॉइंट्स के पोजीशन वेक्टर आ गए तो हम उनमें से तीन पॉइंट्स पता है तो उसे दो वेक्टर बना के क्रॉस करके नॉर्मल वेक्टर निकाल लेंगे और प्लेन की इक्वेशन लिख सकते हैं। तो मैं आपको एक और आसान तरीका बता रहा हूं। अगर आप देखें यहां से तो x i cap, i cap का कोफिशिएंट एक्स ये आ रहा है, वाई आ रहा है टी के बराबर और जेड आ रहा है वन प्लस पी के बराबर। प्लेन की इक्वेशन के लिए एक्स वाई जेड में रिलेशन चाहिए था, टी और पी वेरिएबल से एलिमिनेट करना था, तो आप सीधे सीधे अगर इनको ऐड कर दें, अगर आप इन तीनों इक्वेशंस को ऐड कर दें तो x plus y plus z is equals to one. ये है भाई साहब क्रांतिकारी स्टेप, कितना फास्ट अपन प्लेन की इक्वेशन जो है वो फाइंड कर सकते हैं। x plus y plus z is equals to one आ गई हमारे पास प्लेन की इक्वेशन, ये आ गई equation. If the position vectors of Q and S, Q का पोजीशन वेक्टर 10, 15, 20 दे रखा है और इसकी इमेज अल्फा बीटा गामा दे रखी है, जहां हमें प्लेन ऑलरेडी पता है, तो क्या मैं इमेज का फॉर्मूला लगाकर डायरेक्टली अल्फा बीटा गामा की वैल्यूज निकाल सकता हूं? बोलो हाँ, बिल्कुल निकाल सकते हैं। फटाफट कैलकुलेशन करेंगे, जैसी प्लेन आ गया जल्दी से हम x minus x one by A equals to y minus y one by b equals to z minus z one by c equals to minus two times point को रखते हैं प्लेन में x one plus b y one plus c z one plus d upon a square plus b square plus c square. इतना ही जल्दी जैसे मैंने फॉर्मूला बोला, आपको फॉर्मूला अप्लाई करके बस कैलकुलेशन का ध्यान रखना है, क्योंकि बच्चों कैलकुलेशन तो थी, आपने देखा ही होगा, पेपर किया है आपने या आप कर रहे हैं।
तो आपने देखा ही है कैलकुलेशन है, उससे हम बच नहीं सकते हैं, तो अपना माइंड कूल रखते हुए कैलकुलेशंस को करें। अल्फा बीटा गामा तीनों की वैल्यूज निकाल लें, अल्फा आ जाता है, बीटा आ जाता है, गामा आ जाता है, और तीनों वैल्यूज आ गई तो फिर हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ ए बी सी डी चारों ऑप्शंस को चेक करना है। अल्फा बीटा गामा रख के ऑप्शंस चेक करेंगे, ए बी और सी सही ऑप्शन आएंगे, डी आएगा गलत। यहाँ आता है जहां तक मुझे याद है माइनस वन ट्वेंटी नाइन, जी हाँ यहाँ आता है माइनस वन ट्वेंटी नाइन, बाकी सब ऑप्शंस हैं करेक्ट, तो उसी के अकॉर्डिंग हम आंसर्स मार्क कर देंगे। I hope आपके समझ में आ गया है। इंपॉर्टेंट था कि कितनी जल्दी हम प्लेन की इक्वेशन निकाल के इमेज का फॉर्मूला यूज करते हैं, ठीक है। ये देखते हैं अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन है बच्चों कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और पर्टिकुलरली उसमें भी पैराबोला चैप्टर से, और मैं ये कहूँगा ये मीडियम लेवल का मान सकते हैं, इजी टू मीडियम लेवल। ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए, बहुत फास्ट कैलकुलेशन भी बहुत टफ नहीं है। हाँ थोड़ा सा डेटा है जिसको अपन को फटाफट डायग्राम बना के एनालाइज करना है। कंसिडर अ पैराबोला, एक स्टैंडर्ड पैराबोला दिया है, y square equals to four x, a हो गया one. S be the focus of a parabola, we know that S will be one comma zero. A pair of tangents drawn to the parabola, इस पैराबोला पर एक पॉइंट है माइनस टू कॉमा वन जो कि सेकंड क्वाड्रेंट में है, कोई स्पेशल पॉइंट नहीं है कि डायरेक्ट्रिक्स वगैरह पर हो क्योंकि इसकी directrix x equals to minus one. वो पैराबोला को P1 और P2 points पर टच करता है। P point है minus two comma one. Let Q1 and Q2 be the points on the lines SP1. S का आपको पता है यहाँ पे फोकस था, तो SP1 और SP2 ये जो दो लाइंस हैं इनके ऊपर पॉइंट्स हैं Q1 and Q2, such that PQ1 is perpendicular to SP1। ये जो SP1 हमने लाइन बनाई बच्चों, इस SP1 line के परपेंडिकुलर, अब ये लाइन तो यार लाइन तो ऐसे भी हो सकती है पूरी, है ना, ये लाइन है, इस पर जब आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे समथिंग लाइक दिस, तो this point is Q1 point. और ऐसे ही ये जो SP2 line आ रही है, देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूं और डायग्राम में अच्छे से, इस पर जब आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे something like this, this is Q2 point, ठीक है। तो देखिए अब हमारे पास ज्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं, आपको ये इक्वेशंस निकालनी ही पड़ेंगी SP1 की और SP2 की। अब SP1 SP2 के लिए आपको P1 और P2 point चाहिए which are point of contact. A T square comma two A T point of contact होता है। हम जानते हैं टेंजेंट की equation T Y is equals to x plus A T square होती है, और हम इसको P point से पास करा देंगे। A की वैल्यू 1 है, T में क्वाड्रेटिक आएगी, T से आपको T क्वाड्रेटिक से आपको T की दो वैल्यूज मिलेंगी, राइट। <clears throat> आइए देखते हैं, जैसा कि मैंने आपको बोला T Y is equals to x plus A T square को पास कराया माइनस टू कॉमा वन से, क्वाड्रेटिक आती है जिससे टी की वैल्यू 2 और माइनस वन आती है। टी को 2 रख दी, P1 के coordinates A T square comma two A T से फोर कॉमा फोर और P2 के कोऑर्डिनेट्स वन कॉमा माइनस टू मिल जाते हैं। <coughs> इससे हम क्या करेंगे बच्चों, जैसी ही हमें P1 और P2 के कोऑर्डिनेट्स मिलते हैं, हम फटाफट से इस लाइन की इक्वेशन लिख लेंगे 1, 0, 4, 4 से पास होने वाली, और एक 1, 0 और 1, माइनस टू से। ये दिख रही है आपको वर्टिकल लाइन है। अब अगर वर्टिकल लाइन है तो PQ2, ये थोड़ा सा डायग्राम सही नहीं है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगी इसके ऊपर, सही है कि नहीं है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन होगी। और अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन होगी तो Q2 के कोऑर्डिनेट्स, y coordinate 1 और x coordinate, ये तो 1, 1 सीधा आ गया हमारे पास। Q1 के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं जो कि है foot of perpendicular from the point P on the line SP1। तो आपने SP1 line की इक्वेशन निकाली जल्दी से, जो कि आती है 4x minus three y minus four, two point form से 1, 0 4, 4 से पास होने वाली लाइन लिखी, और उस लाइन पर from the point P which was minus two comma one we are trying to find foot of perpendicular, right. अब फुट ऑफ परपेंडिकुलर कैसे फाइंड कर रहे हैं? <clears throat> फुट ऑफ परपेंडिकुलर हम फाइंड कर रहे हैं वही जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था लाइन के ऊपर, इमेज जो होती है उसमें लास्ट में यहाँ पर 2 आता था, इधर से 2 गायब करते हैं तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर आता है। तो आपने जैसी फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकाला उसके कोऑर्डिनेट्स आते हैं बच्चों two comma five comma minus four comma five, that is this is the coordinates of the point Q one, this is the coordinates of the point Q one. अब आपके पास Q1 पॉइंट आ गया, Q2 पॉइंट आ गया, Q1 और Q2 पॉइंट्स अगर हमारे पास आ गए, अब S Q one <coughs> sorry Q one Q two P Q one S Q two कुछ भी आप आराम से फाइंड कर सकते हैं, राइट। एस पॉइंट पता ही था 1, 0, डिस्टेंस फॉर्मूला लगाते जाइए और चेक करते जाइए ऑप्शंस। तो जैसे जैसे आप ऑप्शन चेक करेंगे एस क्यू वन आता है 1, Q one Q two three root ten by five, P Q one, P भी पता है, क्यू वन भी पता है, 3 और 1 आता है। तो the correct options for this will become B C and D, B C and D, ठीक है, ये कर सकते हैं। बाकी जो क्यू वन क्यू टू है ना, मैं चाहूँ तो आपको एक और तरीका बता सकता हूँ उसको करने का, पर ठीक है चलेगा। ज्योमेट्रिकली एक्चुअली ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनता है, उसमें एक टॉलमीज थ्योरम से अपन कर सकते हैं, पर ज़रूरत नहीं है वहाँ तक जाने की क्योंकि हम ऑलरेडी कोऑर्डिनेट्स फाइंड कर चुके हैं, राइट। उससे जल्दी हो जाएगा, सारे ऑप्शंस आ जाएंगे बेसिकली, इसलिए कोऑर्डिनेट से करना ज़्यादा फायदेमंद है, ओके। तो आइए बच्चों अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये है क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया खूबसूरत क्वेश्चन बनाया गया है, मिक्स मान लीजिए आप क्वाड्रेटिक और डिटर्मिनेंट्स के कॉन्सेप्ट के ऊपर। Let determinant M denotes the determinant of a square matrix M. G एक फंक्शन डिफाइन कर रखा है 0 से pi by two to R, domain इसकी 0 से पाई बाई टू है। जी ऑफ थीटा डिफाइन किया है, रूट ऑफ कुछ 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 लिखा है, जहां एफ ऑफ थीटा ये इतना लंबा चौड़ा पूरा डराने का काम भाई साहब एडवांस वाले आप जानते हैं कितनी खूबसूरती के साथ करते हैं, वही खूबसूरती का नज़ारा यहाँ इन्होंने पेश कर रखा है, पूरा डराने का बच्चों को एग्जाम में कि भाई कैसे सॉल्व होगा। तो आइए हम ध्यान से पहले इसको एफ ऑफ थीटा ही हमारा जो है पूरा फोकस इस पे रहना चाहिए, क्योंकि एफ ऑफ थीटा से ही जी ऑफ थीटा आएगा। और उसी के बाद आगे क्वेश्चन मैं एक बार पढ़ देता हूं। P x be a quadratic polynomial whose roots are the maximum and minimum values of g theta. तो भैया जी थीटा तक पहुंचने के लिए एफ ऑफ थीटा को सही से सॉल्व करना जरूरी है, ये बात समझ में आनी चाहिए। तो हमारा फोकस पहले एफ ऑफ थीटा सिंप्लीफाई करने का होना चाहिए। अगर आप इसको ध्यान से देखें, sine pi zero cos minus pi by two zero tan pi zero, log four by pi log pi by four एक दूसरे के नेगेटिव हो रहे हैं। Cos theta plus pi by four को sine pi by two minus theta plus pi by four लिख लें अगर, तो भैया ये बन जाएगा कितना, sine of pi by two minus theta, cos of sine pi by two cos theta था ना, cos pi by two minus theta, तो ये बन जाएगा pi by two minus pi by four minus theta, minus बाहर ले ले तो इसका भी नेगेटिव हो गया। तो कहीं ना कहीं बहुत तगड़ी फील आ रही है अगर डायगोनल के प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट जीरो और बाकी जो कॉन्जुगेट एलिमेंट्स हैं वो एक दूसरे के नेगेटिव, ये दोनों तो नेगेटिव हो ही गए, ये दोनों नेगेटिव हो गए, इसमें भी आप रिडक्शन फॉर्मूला जैसी लगाएंगे, टैन को कॉट में बदलेंगे, ये भी इसका नेगेटिव आ जाएगा। तो इसका मतलब इसे कहते हैं skew symmetric determinant of order, कितना ऑर्डर, थ्री का, ऑड ऑर्डर का, skew symmetric determinant of order three. लो भाई खत्म, इसकी वैल्यू तो हो गई शून्य, जीरो, ये खत्म। मतलब ये जैसी हमने पकड़ लिया, अब हमें सिर्फ सॉल्व करना बचा पहला डिटर्मिनेंट, और ये भी आप चाहें तो डायरेक्ट एक्सपेंड कर दें, बहुत बढ़िया से जल्दी से सॉल्व हो जाएगा। नहीं तो अगर आप चाहें one minus one, one minus one, एक काम करें इसमें R one goes to R one goes to R one plus R three लगा दीजिए। जैसे ही आप ये लगाएंगे यहां पर आ जाएगा zero zero two minus sign one sign minus one minus sign और वन। एक्सपेंड कर दीजिए फर्स्ट हो के अबाउट, तो हाफ टू वो कैंसिल हो जाएगा, this will become one plus sine square theta. लीजिए एफ ऑफ थीटा बन गया one plus sine square theta, बस इसी की तो हमें जरूरत थी। जैसी एफ ऑफ थीटा आया, g of theta under root f of theta minus one, minus one कटेगा, under root sine square theta plus under root f of pi by two minus theta minus one become root cos square theta, under root sine square theta plus under root cos square theta, mod sine theta plus mod cos theta. अब क्योंकि जी डिफाइन है जीरो से पाई बाई टू, मॉड हटा भी देंगे तो कुछ नहीं फर्क पड़ता, फर्स्ट क्वाड्रेंट है, वही हमने यहां किया है। ये देखिए हमारे पास जी ऑफ थीटा आ गया बच्चों, कितना, Sine theta plus cos theta. अब हमें इसकी निकालनी थी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू। मैंने ऐसे कर दिया रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड, और मैं इसको लिख सकता हूँ root two sine theta plus pi by four. Theta था बच्चों जीरो से पाई बाय टू, तो theta plus pi by four जाएगा पाई बाय फोर से थ्री पाई बाय फोर, और पाई बाय फोर से थ्री पाई बाय फोर में साइन की मिनिमम वैल्यू आएगी one by root two, maximum one, one by root two into root two करूंगा तो जी की मिनिमम वन और मैक्सिमम रूट टू। अब पी एक्स एक पॉलिनोमियल है जिसके की रूट्स हो गए वन और रूट टू, तो पॉलिनोमियल आ गया a times x minus one into x minus root two, और साथ ही साथ में क्वेश्चन में पी ऑफ टू की वैल्यू टू माइनस रूट टू दे रखी थी, तो इसका यूज करके हमने लीडिंग कोफिशिएंट निकाल लिया वन, तो पॉलिनोमियल बच्चों हमारे पास बन गया x minus one into x minus root two. तो अगर आप इसका ग्राफ देखेंगे तो इसका ग्राफ कुछ ऐसे आएगा, अपवर्ड फेसिंग पैराबोला, वन और रूट टू इसके जीरोज हैं, कट करके जा रहा है। अब हमें ऑप्शंस चेक करने हैं कि क्या p of three plus root two by four negative होगा कि पॉजिटिव होगा। अब three plus root two by four, अगर ये वाली वैल्यू वन से रूट टू के बीच में लाई करती है तो आउटपुट नेगेटिव, उसके अलावा कुछ भी इनपुट डालेंगे तो आउटपुट आएगा पॉजिटिव। बस इतना सा अब हमें चेक करना है। तो रूट टू अप्रॉक्सीमेटली आप जानते हैं वन पॉइंट फोर वन फोर होता है, थ्री से जोड़ेंगे, थ्री ऐड करेंगे उसमें तो four point one four upon four करेंगे तो वो रूट टू से कम वैल्यू आएगी। इसका मतलब input three plus root two by four डालने पे लेस देन जीरो आंसर आएगा, जो कि करेक्ट है। ऐसे ही B option, C option, D option, just values approximately निकालना है और चेक करना है कि वो वन से रूट टू के बीच में है या रूट टू से आगे और वन से छोटी वैल्यूज है। तो इससे चेक करेंगे आप तो आपके जो करेक्ट आंसर हैं वो ए और सी आएंगे, बी और डी ऑप्शंस गलत हो जाएंगे। करेक्ट है। ये अब हम देखते हैं हमारा next question, matrix match, column match जिसे हम कहते हैं। और इसको मैं कहूँगा काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है ये वाला। रिलेटिवली uh, बाकी के जो क्वेश्चन हैं उनके रिलेटिवली ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। ट्रिग्नोमेट्री फेज टू का नंबर ऑफ सॉल्यूशंस काउंट करने हर ऑप्शन के इन द गिवन इंटरवल. सबसे पहली बात ये देखिए, हम टेस्ट में कर रहे हैं कि हम एज अ क्वेश्चन घर पे खुद प्रैक्टिस कर रहे हैं। सबसे पहले एग्जाम में अगर कर रहे हैं, अगर आप ऑप्शंस देखें, A option P P, A और बी में, और सी में first option Q Q, second option S P P S. अगर आप सिर्फ फर्स्ट और सेकंड पार्ट को भी सही से सॉल्व कर लेते हैं तो आंसर मार्क करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बहुत जल्दी चारों आंसर सॉल्व नहीं करने। मैं फिर कह रहा हूं, अगर आप टेस्ट में कर रहे हैं तो ये हमें पेपर करने की तरीके भी आने चाहिए, ऑप्शन किस तरह से सेट <coughs> सॉरी सेट किए गए हैं वो भी हमें देखना है। तो अगर मैं पी ऑप्शन की बात करूं, माइनस टू पाई बाय थ्री से टू पाई बाय थ्री में cos x plus sin x equals to one के कितने सोल्यूशंस आएंगे, तो अगर मैं इसको वही रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो ये sine x plus pi by four is equals to one by root two जैसा बिहेव करेगा। करेगा नहीं करेगा? एक्स की वैल्यू हमें दे रखी है माइनस ऑफ वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी। अब x plus pi by four उसमें फोर्टी फाइव डिग्री ऐड कर देंगे अगर, तो ये देखिए <clears throat> वन ट्वेंटी में फोर्टी फाइव ऐड कर देंगे तो माइनस सेवेंटी फाइव से वन सिक्सटी फाइव डिग्री की तक ये थीटा वेरी कर रहा है। अब माइनस सेवेंटी फाइव डिग्री से वन सिक्सटी फाइव डिग्री के बीच में sine theta one by root two बेटा एक बार तो फोर्टी फाइव डिग्री, एक बार वन थर्टी फाइव डिग्री पर होगा, तो कितने सोल्यूशंस आ गए? टू सोल्यूशंस आ गए। तो इसका मतलब फर्स्ट जो है वो मैच कर रहा है पी के साथ, पी के साथ कर रहा है तो या तो ए आंसर आएगा हमारा या बी आंसर आएगा, सी और डी तो पक्का नहीं हो सकते। सेकेंड पार्ट पे आ जाते हैं, tan three x equals to one by root three, जहां x की रेंज दे रखी है तो थ्री एक्स की रेंज हो गई बेटा minus five pi by six से five pi by six, minus five pi by six minus one fifty से वन फिफ्टी डिग्री के बीच में tan थीटा को वन बाय रूट थ्री करना है। आप जानते हैं one by root three first quadrant में होगा या थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है, और इसका रिडक्शन किसके साथ होता है? इसका रिडक्शन होता है थर्टी डिग्री के साथ। अब क्योंकि ये क्लोज ब्रैकेट पे है तो एक तो यही एंगल आ गया और एक फर्स्ट क्वाड्रेंट में आंसर आएगा, तो इसका भी आंसर आ रहा है टू सोल्यूशंस। इसका मतलब जो बी है वो भी मैच कर रहा है टू के साथ, तो ये भी मैच कर रहा है टू के साथ, तो पक्का सेकंड भी पी के साथ मैच कर रहा है, तो ए भी गलत हो गया। तो जैसा कि मैंने बोला टेस्ट में मार्क करना है तो दो ऑप्शन मार्क करिए, इस क्वेश्चन का आंसर तो आ ही जाएगा। अब हम ऐसे ही सी ऑप्शन थर्ड में आगे सिखाने के लिए बता देता हूं। Cos two theta is equal to root three by two, x दे रखा है तो two theta minus twelve pi by five से ट्वेल्व पाई बाय फाइव, <coughs> तो माइनस ट्वेल्व पाई बाय फाइव से ट्वेल्व पाई बाय फाइव अगर आप देखें फाइव टू ज़ा टेन, टेन मतलब ये two pi plus two pi by five है, टू पाई बाय फाइव मतलब होगा सेवेंटी टू डिग्रीज, तो two pi plus two seventy five, तो जीरो से लेकर हमने जीरो से टू पाई तक का ग्राफ बनाया और उसमें सेवेंटी टू डिग्री और ऐड करना है बच्चों, तो सेवेंटी टू डिग्री जैसे हम ऐड करेंगे यहाँ तक का कुछ ग्राफ आएगा हमारे पास, और क्योंकि हम जानते हैं कॉस टू एक्स का सिमेट्रिक ग्राफ होता है और यहाँ इंटरवल भी सिमेट्रिक आ रहा है, तो अगर मैं पॉजिटिव के सोल्यूशंस काउंट कर लूँ तो उतने ही नेगेटिव में भी आएंगे। ठीक है, हम चाहते हैं cos theta root three by two, root three by two की जो वैल्यू है वो आती है किसके साथ, कॉस थीटा थर्टी डिग्री के साथ, राइट। तो थर्टी डिग्री के साथ एक सोल्यूशन, दूसरा सोल्यूशन और यहाँ तीसरा सोल्यूशन, करेक्ट। तीन सोल्यूशन यहाँ आएंगे तो तीन पीछे भी सोल्यूशन आएंगे, तो टोटल कितने हो गए बच्चों, सिक्स सोल्यूशन इसके हो गए।
ठीक है, ये आप जनरल सोल्यूशन लिख के भी कर सकते हैं, इस इक्वेशन का जनरल सोल्यूशन लिख के एन की वैल्यूज रख रख कर चेक कर सकते हैं इस इंटरवल में कितना आ रहा है, राइट। ये मैं थोड़ा सा क्वाड्रेंट्स के थ्रू बता रहा हूँ और फास्ट हो जाएगा, इक्वेशंस नहीं बनानी पड़ेंगी। सिक्स सोल्यूशंस आ रहा है तो ये मैच कर रहा है टी के साथ, ये देखिए थ्री मैच कर रहा है टी के साथ, आंसर तो हम पहले ही मार्क कर चुके हैं और मुझे पूरी उम्मीद है ये भी अब आप कर लेंगे। वही रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करिए इसको, sine x minus pi by four is equals to one by root two बना लीजिए। एक्स की रेंज दे रखी है, x minus pi by four की रेंज निकालिए, x minus pi by four की रेंज माइनस टू पाई से थ्री पाई बाई टू आ रही है, उसके बीच में sine theta one by root two के एक दो तीन चार, कितने सोल्यूशन, कितने सोल्यूशन, चार सोल्यूशन आपको टोटल मिलने वाले हैं। ये रहा one two three four, total चार सोल्यूशन मिलेंगे। तो इसका मतलब दिस विल मैच विद, अगर आप ध्यान से देखें, this will match with four R के साथ, fourth matches with R, so P will be the correct answer. Okay, चलिए बच्चों अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है बेटा प्रोबेबिलिटी का, बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। अगेन इसमें भी हम पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन समझ लेते हैं, <clears throat> फिर उसके बाद ऑप्शंस का एनालिसिस कैसे करना है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। Two players P one and P two play a game against each other, दो प्लेयर्स हैं वो आपस में गेम खेल रहे हैं। In every round of the game each player rolls a fair die once, ठीक है, हर प्लेयर जो है एक डाई को रोल करता है। Where the six faces of the die have six different numbers, ठीक है, छह फेसेस हैं, वन से लेके छह तक छह नंबर मान लीजिए डाई के ऊपर हैं। X and Y denote the readings of the die rolled by P one and P two. भाई एक डाई P1 ने रोल करी, एक P2 ने रोल करी। P1 का कुछ नंबर आएगा वो X है, P2 का डाई पे जो नंबर आया वो Y है, ठीक। अगर X का वैल्यू Y से ज्यादा है, मतलब P1 ने जो डाई फेंकी उसका नंबर Y से ज्यादा आता है, तो P1 के पांच पॉइंट मिलते हैं और P2 को जीरो पॉइंट, मतलब P1 जीत जाता है। जिसका भी डाई पे ज्यादा पॉइंट आएगा वो जीत जाएगा। अगर X और Y इक्वल होते हैं तो ड्रॉ हो जाता है और ड्रॉ में दोनों को दो दो पॉइंट मिलते हैं, ऐसा लिखा हुआ है। और अगर x y से कम है, मतलब बेसिकली P2 का स्कोर ज्यादा है P1 से, तो P2 को पांच मिलेंगे, P1 को जीरो, जाहिर सी बात है, ऐसा इन्होंने गेम बनाया है। अब capital X I and Y X I with the total scores of P1 and P2, ठीक है, वो डाई फेंक रहे हैं एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी बार, दो बार फेंकी तो दोनों डाई का टोटल मिलाकर एक्स आई हो गया, और ऐसे ही P2 ने दो बार डाई फेंकी तो उन दोनों का टोटल मिला के वो वाई आई हो गया, ठीक है। और <clears throat> एक्स आई है total score of P one after playing the ith round, मतलब एक राउंड खेला तो एक्स वन बोलेंगे टोटल स्कोर, दो बार खेला तो एक्स को टोटल स्कोर को एक्स टू से डिनोट कर रहे हैं, ऐसा क्वेश्चन है दिया है, सेम विद वाई वन। अब हमें चेक करना है कि क्या आप इस बात की प्रोबेबिलिटी होगी कि x2 की वैल्यू x2 ये वाला set is greater than y2, मतलब दो राउंड होने के बाद P1 का स्कोर P2 के स्कोर से या तो ज्यादा हो या बराबर हो, ठीक है ना, P1 का स्कोर P2 के स्कोर से या तो ज्यादा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, ठीक।
देखिए <clears throat> प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए अभी इसका मतलब हमें एक्स टू को जिताना है, सॉरी पी वन को जिताना है। अब पी वन जीते या पी टू जीते बात एक ही है, करने का तरीका एक ही होगा। अब हम ये देख रहे हैं कि जब वो दोनों एक एक डाई फेंक रहे हैं तो हर एक राउंड को जीतने की प्रोबेबिलिटी क्या है, सबसे पहले तो इस बात की हम चांसेस निकालते हैं। तो देखिए अगर पी वन जो है वो सिक्स थ्रो करता है, ठीक है, तो पी टू वन से लेके पांच तक कुछ भी थ्रो करेगा तो पी वन जीत जाएगा। बेसिकली मैं किसी भी एक की जीतने की प्रोबेबिलिटी निकाल रहा हूं। तो यहां आ गए फाइव फेवरेबल केसेस। अगर पी वन ने डाई पे फाइव फेंका तो इसके पास चार चॉइसेस होंगी, एक से चार तक वो थ्रो करता है तो पी वन को फिर जिताना है तो चार फेवरेबल केसेस। पी वन की डाई पे फोर आता है तो इसके पास तीन केसेस होंगे बच्चों, इसके ऊपर थ्री आता है तो ये वन या टू फेंक सकता है, दो फेवरेबल केस, ये दो फेंके तो ये एक आएगा, एक फेवरेबल केस। तो total five four nine three twelve fourteen and fifteen, fifteen favourable cases हैं पी वन के जीतने के, और ऐसी फिफ्टीन फेवरेबल केसेस होंगे पी टू के जीतने के, और सिक्स केसेस होंगे जब इक्वल इक्वल उन्होंने थ्रो किया होगा। तो जीतने की प्रोबेबिलिटी हो गई fifteen by thirty six, six by six है ना, six into six total cases थे, तो उसमें जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई बच्चों, फिफ्टीन बाई थर्टी सिक्स। ये देखिए ये मैंने लिख दिया, ये फिफ्टीन केसेस हैं, तो fifteen by thirty six that is five by twelve of probability of any player winning a round, कोई भी एक राउंड जीतने की प्रोबेबिलिटी। और ड्रॉ होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, सिक्स बाई थर्टी सिक्स, जैसे मैंने बताया one one two two three three ऐसे छह केसेस हैं, तो कोई भी राउंड को ड्रॉ होने की प्रोबेबिलिटी है वन बाई सिक्स। <clears throat> अब हमें पहले में निकालना है x two is greater than equal to y two, तो दो राउंड हुए। अच्छा दो राउंड का टोटल स्कोर एक्स टू ज्यादा है वाई टू से, मतलब पी वन ने ज्यादा स्कोर किया। तो क्या क्या केस है, मैं केस बना लेता हूं। पहले राउंड में पी वन ने फाइव स्कोर किया तो पी टू को जीरो मार्क्स मिले होंगे, अरे पॉइंट्स मतलब पी वन ने, पी वन जीत गया। पी वन कब जीतेगा, जब पी वन ने डाई पे ज्यादा थ्रो किया था, तो पी वन को मिले पांच पॉइंट, पी टू को पक्का उस समय जीरो मिलेंगे। पी वन को सेकंड में भी पांच मिले पॉइंट्स तो पी टू को सेकंड में जीरो मिलेंगे। पी वन को पहले राउंड में पांच मिले तो पी टू को जीरो मिलेंगे। समझ में आ रहा है? अच्छा, और सेकंड राउंड ड्रॉ हो गया तो दोनों को दो दो पॉइंट डिस्ट्रीब्यूट हो गए, पर इसका जो टोटल सम था, जो टोटल सम था वो तो इधर के सम से ज्यादा ही आ रहा था। ये हो गई ग्रेटर देन की प्रोबेबिलिटी। अब इक्वल टू के लिए या तो पहला राउंड P1 जीते तो P1 को पांच पॉइंट मिले, P2 को जीरो, और सेकंड राउंड P1 हार जाए और P2 को पांच मिले तो दोनों के पांच पांच पॉइंट हो गए टोटल। P1 पहला और दूसरा मैच, P1 और P2 का दूसरा मैच, पहला दूसरा मैच दोनों ड्रॉ हो जाए तो दोनों को दो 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 मिल जाएंगे पॉइंट्स, राइट। अब हम इस चीज की प्रोबेबिलिटी ऑलरेडी निकाल चुके कि अगर P1 को या P2 को कोई भी गेम जीतना है तो उसकी प्रोबेबिलिटी थी फाइव बाई ट्वेल्व, तो पहले केस का आंसर हो गया फाइव बाई ट्वेल्व का होल स्क्वायर प्लस, अच्छा अब पहला पांच मतलब पहले में पांच पॉइंट मिले दूसरे में दो मिले, या पहले में दो मिले और दूसरे में पांच मिले, तो टोटल दो केसेस हो गए टू सी वन। पांच पॉइंट आने की प्रोबेबिलिटी फाइव बाई ट्वेल्व और ड्रॉ आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई सिक्स, प्लस फाइव और जीरो हो जाए या जीरो और फाइव हो जाए तो अगेन टू सी वन, फाइव आने की प्रोबेबिलिटी फाइव बाई ट्वेल्व, राइट। और हारने की प्रोबेबिलिटी भी फाइव बाई ट्वेल्व, भाई पी वन हारा तो पी टू जीता, तो जीतने की प्रोबेबिलिटी तो फाइव बाई ट्वेल्व ही थी, तो फाइव बाई ट्वेल्व का स्क्वायर। और दोनों मैच ड्रॉ हो जाए तो इसमें एक ही केस है, तो इसलिए टू सी टू लिख लीजिए या कुछ भी लिखिए चलेगा। और ड्रॉ होने की one by six into one by six, total count करा तो आंसर आता है इलेवन बाई सिक्सटीन। इसका मतलब जो फर्स्ट है वो मैच कर रहा है बच्चों क्यू से। अगर फर्स्ट मैच कर रहा है क्यू से तो अगेन हम सी और डी ऑप्शन को तो पहले ही एलिमिनेट कर सकते हैं कि हमारा काम हो गया। अब अगर जैसा मैं कह रहा था ऑप्शन एलिमिनेशन देखें तो सेकंड जो है वो आर से सब में मैच कर रहा है। आप सेकंड को सॉल्व ना भी करो तो भी चलेगा, पर फिर भी मैं आपको बता देता हूं x two greater than y two था, तो हमने जो पहला पार्ट सॉल्व किया उसी में x two greater than y two कर चुके हैं। ये और ये सेकंड पार्ट के लिए हमारा फेवरेबल केस है, इन दोनों को कंसिडर नहीं करना है। तो इनकी टोटल प्रोबेबिलिटी अगर आपने काउंट करी तो यहां से देखिए आप 25 plus 20 upon 144 that is 45 by 144 which comes out to be 5 by 16। 5 by 16 अगर आप ध्यान से देखें तो आपको 5 बाई 16 लिखा हुआ दिख रहा है आर ऑप्शन में, तो दूसरा मैच कर रहा है आर से जो कि ऑलरेडी यहां पर था। तो टेस्ट में जैसे कि मैं कह रहा हूं आप अपना टाइम बचा सकते हैं, ठीक है। अब <clears throat> बात आती है थर्ड ऑप्शन की, तो थर्ड इसमें भी टी है और इसमें भी टी है, हमें पता है इन दोनों में से कोई ऑप्शन है, तो आप चाहें तो टेस्ट में इसको भी स्किप कर सकते हैं। आप डायरेक्टली पहुंच जाइए x3 greater than y3 की प्रोबेबिलिटी निकालने में। x3 greater than y3 मतलब तीन राउंड हुए और तीन राउंड के बाद P1 को हमें विन करवाना है। P1 का टोटल स्कोर P2 के स्कोर से ज्यादा होना चाहिए। <coughs> आइए इसके भी केसेस बना लेते हैं। P1 का स्कोर ज्यादा कैसे हो सकता है? तीनों राउंड P1 जीत जाए तो P2 तीनों राउंड हार गया। P2 के तीनों पॉइंट्स में 0 0 0 स्कोर, P1 के 5 5 5। अब P1 दो राउंड जीत जाए तो उसको दो बार 5 मिला, एक राउंड हार जाए तो जो हारा था उसमें 0 मार्क्स, तो तब भी इसका टोटल 10 रहेगा, इसका टोटल 5 रहेगा। P1 दो जीत जाए और एक ड्रॉ करा जाए तो पांच पांच पॉइंट और दो जीतने वाले और दो पॉइंट्स मिलेंगे ड्रॉ के। P2 को समय 0 0 और 2 पॉइंट्स मिलेंगे। <clears throat> या P1 एक जीते और दो ड्रॉ कराए, एक जीते दो ड्रॉ कराए तो हारने वाले में 0 P2 को और ड्रॉ वाले में 2 2। Still the score of x two x three is greater than y three, right. <clears throat> इसकी प्रोबेबिलिटी हमने निकाल ली। पहले वाले जीतने की प्रोबेबिलिटी हम जानते हैं फाइव बाई ट्वेल्व थी, कितनी बार? तीन बार, तो फाइव बाई ट्वेल्व का होल क्यूब। 550 के तीन केस बनेंगे बच्चों, 550 या 505 या 055। तो <clears throat> हमने किया है फाइव बाई ट्वेल्व का whole cube, right, plus one two three four five था ना, हाँ ठीक है। हाँ ये देखिए भाई, इसमें फाइव बाई ट्वेल्व का होल क्यूब क्यों किया गया बच्चों? क्योंकि जीतने की प्रोबेबिलिटी, जीतने की प्रोबेबिलिटी और हारने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पर भी थ्री सी वन आएगा, यहाँ पे टाइपिंग एरर है क्योंकि एक जीरो वही तीन केस बनेंगे। नेक्स्ट थ्री सी टू, दो तो जीतना है तो फाइव बाई ट्वेल्व का होल स्क्वायर और एक ड्रॉ करना है वन बाई सिक्स।
इसमें भी थ्री सी टू आएगा, वही तीन <clears throat> केस इसके बनेंगे, five two two, two five two या टू टू फाइव। तो थ्री सी टू, एक जीतने की फाइव बाई सिक्स और दो ड्रॉ की वन बाई सिक्स का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे तो it will come out to be three hundred and fifty five by eight sixty four, जो कि लिखा हुआ था एस ऑप्शन में, तो इसका मतलब four is matching with S, so हमारा A option will be the correct answer and B इधर से भी अपन हटा सकते हैं। ऐसी अगर आप ये चेक करना चाहते हैं X three is equal to Y three, तो वो भी अपन चेक कर सकते हैं। X three equal to Y three मतलब तीन राउंड तक दोनों का स्कोर इक्वल होना चाहिए। आई होप आप केसेस आराम से बनाएंगे और आंसर तक पहुंच जाएंगे, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है अगेन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ये है मिक्स्ड, आप ये मान सकते हैं डिटर्मिनेंट्स और एस एन पी के कंसेप्ट्स को मिक्स करके बनाया गया है। डिटर्मिनेंट्स में भी जो system of linear equations, Cramer's rule जो हम पढ़ते हैं उससे, और एस एन पी में <clears throat> एच पी आप ले सकते हैं या एच पी ए पी कुछ भी, एच पी दिया वैसे तो, तो एच पी और उसका कंसेप्ट मिक्स है क्रैमर्स रूल का। आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। P Q R are the non zero real numbers, ये दिया हुआ है रिस्पेक्टिवली, और they are respectively the tenth, hundred and thousandth term of an HP. P Q R are respectively tenth, hundred and thousand terms of an HP. अब हमें सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन दे रखी है, एक्स वाई जेड में दो इक्वेशंस हमें दिख रही हैं, तीसरी equation Q R X P R Y P Q Z equal to zero लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा, और फिर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं कि अगर क्यू और आर का रेशियो टेन है तो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस के कहते हैं इन्फिनाइट सॉल्यूशंस या क्या होंगे। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए ऑप्शंस इसमें क्या है कि जब आप सॉल्व करेंगे तो एक का हो सकता है एक से ज्यादा आंसर्स पॉसिबल हो, ये बिल्कुल पॉसिबल है। और जब ऐसा हो रहा होगा, पर अगर आप जो फाइनल ऑप्शन देखेंगे उसमें ए वन जो है एक एक ऑप्शन से, टू थ्री सब एक एक ऑप्शन से मैच हो रहा है, तो उसका मतलब जो हमारे मल्टीपल चॉइस मैचिंग हो रही होगी उसमें से कौन सी करेक्ट मैपिंग इन ऑप्शंस में दे रखी है वो अपन को पकड़ के ढूंढनी है, ठीक है। आइए देखते हैं सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए अगर P Q R H P में है तो हम जानते हैं one by P, one by Q और वन बाई आर पक्का से ए पी की टर्म्स हो जाएंगी, ठीक है। ए पी की रिस्पेक्टिवली टेन, हंड्रेड और थाउजेंड टर्म होंगी। तो मैं अगर इस तीसरी इक्वेशन को पी क्यू आर से डिवाइड कर दूं, और ऐसा करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि they are non zero real numbers, मैंने इस पूरी इक्वेशन को दोनों साइड पी क्यू आर से डिवाइड कर दिया, तो x upon P plus Y upon Q plus Z upon R is equal to zero equation मिलेगी। और मैं जानता हूं कि P Q R H P में थे तो मतलब टेंथ टर्म थी एच पी की, तो वो टेंथ टर्म वन बाई पी हो जाएगी ए पी की, तो ए पी की टेंथ टर्म मैंने लिख ली ए प्लस नाइन डी मान के, ये लिखिए <clears throat> ए प्लस नाइन डी, ऐसी क्यू लिख ली नाइनटी नाइन टर्म और आर वन बाई आर को लिख लिया थाउजेंड टर्म, तो A plus nine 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 D equal to zero, ठीक है। अच्छा ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट लिस्ट में, फर्स्ट में लिखा है Q by R equals to ten. अब Q by R equals to ten को देखिए मैंने कैसे लिखा, Q by are को one by R upon one by Q लिख सकते हैं, और हम जानते हैं वन बाई are जो था वो था थाउजेंड टर्म और वन बाई क्यू था हंड्रेड टर्म। तो A plus nine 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 D upon A plus ninety nine D का वैल्यू टेन दे रखा है, इसको सॉल्व करके ए और डी इक्वल आ गया। अच्छा, अगर ए और डी इक्वल आ गया, यहाँ पर मैं ए और डी को अगर इक्वल रख देता हूँ यहाँ पर रखने पर इस इक्वेशन में, तो मेरे पास ये बन जा रहा है ten x plus ten y plus ten z, A cancel कर देंगे पूरा। अब आप ये देखिए पहला और दूसरा प्लेन एग्जैक्टली सेम आ रहा है। अब पहला और दूसरा प्लेन सेम है तो ये तो ओवरलैपिंग प्लेन्स हो गए, और तीसरा प्लेन इसके पैरेलल भी नहीं है। तो अगर दो ओवरलैपिंग प्लेन है और तीसरा उसको कट करके जा रहा है तो इसका मतलब एक लाइन तो आएगी आएगी, भाई पैरेलल नहीं है तो कट करेगा, तो लाइन का मतलब इन्फिनाइट सॉल्यूशंस आने वाले हैं। कितने सॉल्यूशंस आने वाले हैं बच्चों? इन्फिनाइट सॉल्यूशंस आने वाले हैं। तो इसका मतलब फर्स्ट का जो है आर से तो मैपिंग होने वाली है, और आर से मैपिंग होगी तो टी भी सही होगा क्योंकि एटलीस्ट वन सोल्यूशन लिखा हुआ है, नो सोल्यूशन नहीं हो सकता। अब पी और क्यू में से कोई सोल्यूशन है क्या, ये हम रख के चेक कर लेंगे यार। जैसे आप मान लीजिए पी ऑप्शन रख के चेक करते हैं, तो पी ऑप्शन अगर आप रखेंगे एक्स को जीरो, वाई को टेन बाई नाइन और जेड को माइनस वन बाई नाइन, तो ten by nine comma minus one by nine, nine by nine one आ रहा है, इसको सेटिस्फाई कर रहा है। और ऐसी अगर आप इसमें रखेंगे एक्स जीरो तो ये हो जाएगा thousand by nine minus thousand by nine, इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसका मतलब ये पी पॉइंट जो है <clears throat> वो सेटिस्फाई कर रहा है इन तीनों प्लेन्स की इक्वेशन को। तो इसका मतलब <clears throat> फर्स्ट जो है वो पी से भी पास कर रहा है, ऐसी क्यू के कोऑर्डिनेट्स रखेंगे तो वो भी इसको सेटिस्फाई आई होप कर रहे हैं क्या। अगर क्यू में रखता हूं तो टेन बाय नाइन, हाँ बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, इसमें रखूंगा तो hundred by nine minus hundred बिल्कुल कर रहा है। तो मतलब इसका आंसर पी क्यू आर और टी ये सब हो सकता है। तो one matches with P Q R और टी, तो one matches with T, one matches with Q, one matches with Q, one matches with T. तो भैया वो तो सब कुछ इसमें पॉसिबल है। तो इधर से तो अभी तक अपन को कोई ऑप्शन आगे पता नहीं चला। अच्छा, टू की मैपिंग इसने कहा है आर या एस से होगी, तो P by R is not equal to hundred. अब देखिए P by R not equal to hundred, इसको मैं फिर से वही one by R upon one by P लिखूंगा, तो इधर से कंडीशन मेरे पास आ जाएगी A is not equal to D. अब A is not equal to D, आप ऐसे सोचिए क्रैमर्स रूल सॉल्व करते टाइम हम चार डिटरमिनेंट बनाते थे, D, D X, D Y, D Z, या delta, delta one, delta two, delta three. तो जो डेल्टा होगा जब ए डी के इक्वल नहीं होगा तो डेल्टा आएगा वन टेन, <clears throat> और यहां पर ऑफकोर्स कुछ अलग सी वैल्यू आएगी अगर ए और डी इक्वल नहीं है, अलग से कुछ कोफिशिएंट्स आने वाले हैं।
ठीक है। तो जो d की वैल्यू अगर अपन सॉल्व, अच्छा हाँ d की वैल्यू आप सॉल्व करिए, d तो हमेशा जीरो आएगा, 1 1 1 10 100 1000 और ये वाली वैल्यूज रख के सॉल्व करेंगे, d की वैल्यू तो हमेशा हमारे पास जीरो आने वाली है। पर जो d1 d2 d3 आएंगे वो उनमें से कोई ना कोई पक्का एक नॉन जीरो आएगा। तो नॉन जीरो अपॉन जीरो जब एक्स वाई जेड निकालेंगे तो वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो इसका मतलब उसका हो जाएगा नो सोल्यूशन। तो basically when a is not equal to d we will definitely get no solution for the equation. So if we are getting no solution of the equation, मतलब 2 जो है it will definitely match with S, 2 is matching with S, तो इसका मतलब बी आंसर हमारा हो सकता है और डी आंसर अभी भी हमारा हो सकता है। सिमिलरली अगर आप थर्ड को देखें, P by Q is not equal to 10, तो यहां से फिर आपके पास वही रिलेशन आएगा, A not equal to D, इससे फिर वही आएगा कि डी तो जीरो होगा और D one D two D three में से कोई नॉन जीरो होगा तो फिर नो सोल्यूशन आएगा। तो थर्ड भी मैच करना चाहिए एस के साथ। अब थर्ड मैच करना चाहिए एस के साथ, यहाँ थर्ड पी के साथ लिखा है तो ये गलत हो गया और ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। <clears throat> अब P by Q equal to 10, तो इधर से फिर हमारे पास A equal to D relation आएगा और ए इक्वल्स टू डी आते ही वही दो प्लेन ओवरलैपिंग हो जाएंगे, एक कट करेगा इन्फिनाइट सोल्यूशन, इन्फिनाइट सोल्यूशंस होते ही फिर से वही आपके पास कंडीशन आ जाएगी कि एटलीस्ट वन सोल्यूशन तो होने ही वाला है, and we will check P और क्यू में से कुछ सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब क्योंकि ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो इधर भी इसने मैच किया इन्फिनाइट सोल्यूशंस के साथ, तो B is the most appropriate जो सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई करके आंसर दे रखा है। B is the correct answer. Okay बच्चों, ये अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों। आ, ये है अगेन कोनिक सेक्शंस और पर्टिकुलरली ये है एलिप्स का, और अगेन मैं इसको रखूंगा बेटा इजी टू मीडियम की कैटेगरी में, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आराम से क्वेश्चन का डेटा पढ़िए, जो जो लिखा है वो अगर आप करेंगे तो फटाफट कैलकुलेट कर लेंगे। आइए साथ में क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक एलिप्स की इक्वेशन दे रखी है, स्टैंडर्ड एलिप्स है, हॉरिजॉन्टल एलिप्स है, x square by four plus y square by three equals to one. H एक पॉइंट है उसकी एक्सिस मेजर एक्सिस पर हो गया, अल्फा कॉमा जीरो, अल्फा जीरो से टू के बीच में, तो मतलब जो सेमी मेजर एक्सिस है पॉजिटिव साइड पर कोई ना कोई पॉइंट है उसके ऊपर एच, उस पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करी गई है H which is parallel to y axis, और वो एलिप्स को और ऑक्सिलरी सर्कल को ई और एफ पॉइंट पे कट करती है। आइए डायग्राम देखते हैं, डायग्राम ने बना रखा है। ये हमने एच पॉइंट मान लिया बच्चों, <clears throat> अल्फा कॉमा जीरो, ठीक है, ये वाला पॉइंट है। यहाँ से हमने वर्टिकल लाइन ड्रॉ करी जो उसने एलिप्स को ई पॉइंट पर और उसके ऑक्सिलरी सर्कल को एफ पॉइंट पे कट किया। ऑक्सिलरी सर्कल आप जानते हैं x square plus y square equals to a square, ये लिखा हुआ है x square plus y square equals to a square की इक्वेशन, ठीक है। पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स मान सकते हैं ई के और एफ के। एफ के कोऑर्डिनेट्स हो गए r cos theta r sine theta, तो two cos phi two sine phi, और ई एलिप्स आप जानते हैं two cos phi comma a cos phi comma b sine phi होता है, तो two cos phi comma root three sine phi E के कोऑर्डिनेट्स हो गए। क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। <clears throat> फर्स्ट क्वाड्रेंट में था वो डायग्राम में फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनाया। The tangent to ellipse at E, ये देखिए tangent to the ellipse, tangent बनाई, intersects the positive x axis at point G. ये लीजिए पॉजिटिव एक्स एक्सिस को जी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है। Suppose the straight line joining F and origin, F और ओरिजिन को ज्वाइन करने वाली लाइन, ये जो लाइन है it makes an angle phi, ये फाई एंगल बनाती है। तो बेटा इसका मतलब ये हो गया इसका इसेंट्रिक एंगल, एलिप्स के करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट है ये उसका इसेंट्रिक एंगल है, <clears throat> करेक्ट। तभी ये जो मैंने पॉइंट्स माने थे टू कॉस फाई, ये सब फाई की टर्म्स में माने हैं क्योंकि यहाँ पर ये वाला एंगल हमें ऑलरेडी फाई दिया हुआ है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब उसने बोला यदि फाई की वैल्यू पाई बाय फोर है then the area of the triangle F G H. कौन सा ट्राइंगल का एरिया आपको दिख रहा है? एफ जी एच। सीधा सीधा ये जो ट्राइंगल बन रहा है इसका आपको एरिया कैलकुलेट करना है। तो भाई एरिया कैलकुलेट करने के लिए अगर मेरे पास जी के कोऑर्डिनेट्स आ जाएं, एफ का कोऑर्डिनेट्स तो है ही, तो हाफ बेस इनटू हाइट मुझे दिख रहा है ये वर्टिकल ट्राइंगल है, मैं एरिया निकाल लूंगा। तो जी के कोऑर्डिनेट्स के लिए जी था इंटरसेक्शन पॉइंट टेंजेंट का विद एक्स एक्सिस, तो टेंजेंट की इक्वेशन लिख ली x upon a cos theta plus y upon b sine theta equals to one, ये लिख लिए और इसमें वाई को जीरो रख दिया तो जी के कोऑर्डिनेट्स आ गए two upon cos phi comma zero. H के कोऑर्डिनेट्स ऑलरेडी हमारे पास हैं, ये है वर्टिकल लाइन, इन दोनों पॉइंट से पास होती हुई, तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वही एच का कोऑर्डिनेट होगा, तो अल्फा हो गया टू कॉस फाई। अल्फा कितना हो गया बच्चों? टू कॉस फाई। तो एरिया ट्रायंगल का हाफ बेस, बेस इसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस इसका एक्स कोऑर्डिनेट, तो that is two cos phi minus two by cos phi minus two cos phi into height, इस एफ का हाइट मतलब एफ का vertical y coordinate two sine phi. इसको सॉल्व कर लिया तो एरिया <clears throat> हमारे पास आ गया two sine cube phi upon cos phi. अब आपको कुछ नहीं करना है, फाई की वैल्यूज दे रखी है हर ऑप्शन में और हमेशा एफ जी एच का एरिया निकालना है। फाई अगर फाइव पाई बाय फोर दिया है तो पाई बाय फोर रखेंगे तो two into one by root two का Q one upon two root two upon one by root two, solve किया एरिया वन आ गया। ऐसी पाई बाय थ्री रखा एरिया आ गया, पाई बाय सिक्स रखा, पाई बाय ट्वेल्व रखा, कुछ नहीं करना है, सिर्फ फाई की वैल्यू रखते जानी है और एरिया निकलता चला जाएगा। तो मेरे हिसाब से काफ़ी ये आसान रहना चाहिए, जल्दी जिसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। और उससे अगर आप ऑप्शन मैच करेंगे सारे आंसर्स निकाल के तो the correct option that will be matching will be option number C, ठीक है। So this was your question of conic sections based on ellipse, जो कि जैसा कि मैंने बताया बहुत इजीली आप सॉल्व कर सकते थे। ओके बच्चों।